Yes sir, very good evening. कुछ तकनीकी खराबी के कारण आ, मैं एक्चुअली दूसरे चैनल पे चला गया था और कुछ तकनीकी खराबी के कारण मुझे वापस से यहाँ आना पड़ा। तो टेंशन मत लीजिए, आपका कुछ छूटा नहीं है, मैं वापस से रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। तो हमने कल तक के क्या किया था? कल तक के हम लोगों ने दूसरा चैप्टर समाप्त कर दिया था। The chapter was income tax authority. भाई जिससे भिड़ना है उस बारे में पता तो होना चाहिए, तो हमने income tax अथॉरिटीज पढ़ लिया। वापस चलते हैं, घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही आपको याद होगा ये 16 चैप्टर का असेसमेंट वाला चार्ट था। इसमें हम लोगों ने सबसे पहले ये समझा डिपार्टमेंट मतलब क्या होता है। अब हम समझ रहे हैं डिपार्टमेंट पे हम किस तरीके से लिंक होते हैं। लिंक होते हैं हम किसके थ्रू बेटा? रिटर्न के थ्रू। लिंक होते हैं हम किसके थ्रू बेटा? रिटर्न के थ्रू लिंक होते हैं। तो इसीलिए आपके चैप्टर का तीसरा पार्ट जो है ये है रिटर्न ऑफ इनकम। इसके रिलेटेड आपको एक बात बताता हूं सर, इससे रिलेटेड एक बात यह है, इंटर की एक बड़ा, जब ये चैप्टर पढ़ाना चालू करा था, एक तो इंटर अलग लेवल की चीज होती है, यस, कौले कौले बच्चे आते हैं, नादान से बच्चे होते हैं जीवन के अंदर में, और सोचते हैं कि भरपूर नॉलेज आ गया फाउंडेशन के बेसिस पे। तो एक बड़ी क्यूट सी लड़की थी, क्यूट लड़की का एक अपना अलग प्रॉब्लम होता है। प्रॉब्लम ये होता है कि उसके सवाल भी बड़े क्यूट से होते हैं। तो लड़की मेरे को सवाल पूछती है, sir why we file return जब वो वापस ही आने वाला होता है। लड़की का सवाल समझ रहे हैं सर आप, वाई we file return जब वो वापस ही आने वाला होता है। गजब। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे चैप्टर नंबर 1 के कुछ सॉल्व्ड क्वेश्चन हमारे बाकी है, डोंट वरी, वो इसके साथ ले लिए जाएंगे। या ऐसा बहुत सी जगह हो सकता है कि जहां जहां जो क्वेश्चन बचे हों हम उसको आगे कहीं सॉल्व करवा दें, but at the end of the lectures आपके ये सारी चीजें होमवर्क एंड ऑल सब सारा कंप्लीट रहेगा, राइट। हम थर्ड चैप्टर पे आते हैं, रिटर्न ऑफ इनकम। यहाँ पे एक इंडेक्स बनाया हुआ है। इसके आगे एक और चीज मैं आपको बता दूं, पेनल्टी नाम का एक चैप्टर आता है। इंस्टीट्यूट ने क्या किया, ये जितनी भी पेनल्टीज थी, यस, ये जितनी भी पेनल्टीज थी, ये सारी पेनल्टीज एक चैप्टर के अंदर में लिख दी थी, बराबर है। हमने थोड़ा सा इसे डिस्टिंग्विश किया है, वो सारी पेनल्टी जहां से रिलेट करती है उसको वहां ला करके रख दिया है। जैसे अगर आप देखेंगे चैप्टर वाइज इंडेक्स पे, तो इनके नॉन कंप्लायंस की भी पेनल्टी हमने यहीं लिख दी, ताकि एक चैप्टर आपको पूरा बोर ना हो। Coming forward, return of income chapter चालू करते हैं। अगेन कौन से सेक्शन इंपॉर्टेंट है, कौन से सेक्शन इंपॉर्टेंट नहीं है, उसकी एक लिस्ट बनाते हैं। अगर हम देखेंगे रिटर्न में सेक्शन 139 एंड 140 ऐसे सीरीज है। आप इसको दो सेक्शन समझ रहे होंगे, भाई जी ये दो सेक्शन नहीं है। कौन कौन से इंपॉर्टेंट सेक्शन है? Section 139 ROI, section 139 1 due date, section 139 4 and 5 that is belated and revise return, One thirty nine eight A updated return, one thirty nine eight A updated return. Yes, अच्छा जी, not so important, not so important. One thirty nine three loss return, one thirty nine nine defective return, one thirty nine A PAN, one thirty nine double A Aadhaar, one thirty nine double A Aadhaar, one forty signing off return, two seventy two B penalty. One thirty nine one A and one thirty nine B TRP, one thirty nine one A bulk return. Two thirty four F, two thirty four A. चलिए, ये हो गई Exam ओरिएंटेड बात। क्या पढ़ना है, कितनों को ऑप्शन में डाल सकते हो। Two thirty four interest on non filing of return.
Is this done? चलिए, तो सबसे पहले हम लोग आते हैं, अगर आपको क्या करना है भाई साहब, रिटर्न भरना है तो आपको क्या जरूरी है, पैन जरूरी है, बोलो हाँ, बराबर। पैन ये है person required to hold PAN, बराबर। यहां पे आप देखेंगे ये है recently added, recently added person to hold PAN, इसलिए इसको अलग कर दिया। ये वो लिस्ट है जो ओल्ड लिस्ट है और ये न्यू लिस्ट है। यस, अब आपने कहेंगे कि सर ये एक साथ क्यों नहीं लिखा, कितनों को पैन चाहिए, रीजन है। यहां की लिस्ट का लास्ट पर्सन, लास्ट पॉइंट आता है any other person required to hold PAN, और ये जो लाया है ना, ये एनी अदर पर्सन के कैटेगरी में ऐड किया गया है बाय नोटिफिकेशन, इसलिए इनको अलग-अलग रखना जरूरी है। कंबाइंड टुगेदर जब हम नोट्स लिखेंगे तब एक साथ लिखेंगे कितनों को पैन होल्ड करना मैंडेटरी है। वापस से सुन लीजिए, सबसे पहले पैन के सेक्शन में आइए 3.5 एंड 3.6। 3.5 के अंदर में आप देखेंगे सबसे पहले ये जो लिस्ट है यहां पे लिखा हुआ है who all are required to hold PAN traditionally. इसमें लास्ट पॉइंट आता है कि एनी अदर पर्सन प्रिस्क्राइब, तो ये है लेटेस्ट वो पर्सन जिसको क्या होल्ड करने की जरूरत है, पैन होल्ड करने की जरूरत है। यस, ये लेटेस्ट कैटेगरी ऐड हुई है। ये कैसी कैटेगरी ऐड हुई है मालिक? लेटेस्ट कैटेगरी ऐड हुई है any other person as may be specified by the board. सबसे पहली बात, <clears throat> पेन, पेन आपने अगर देखा होगा it is a 10 digit alpha numeric number. PAN क्या होता है बेटा? It's a 10 digit alpha numeric number. मैं आपसे कुछ बातें पूछना चाहूंगा और थोड़ा सा प्रैक्टिकल मिक्स करना चाहूंगा, उतनी मेरे को इजाजत देना। Is PAN a identity card? मेरे सवाल फिर से सुने, is PAN a identity card? Well, the answer is no. Many documents, many government offices do not consider PAN as an identity card. Your identity card is Aadhaar. PAN is one of the document which proves your photo ID, but this is not your identity card. समझिएगा, आपके आइडेंटिटी कार्ड जो सरकार के मैक्सिमम ऑफिस है उसमें क्या चलाया जाता है? आधार को चलाया जाता है, पैन को नहीं चलाया जाता। आप ट्राई कर लीजिएगा। जो पैन होता है आपका, ये आपका टैक्स इंफॉर्मेशन अकाउंट नंबर होता है। यस, क्या एक व्यक्ति के मल्टीपल पैन हो सकते हैं? Well the answer is no. Reason, नाम ही उसका क्लियर है, परमानेंट अकाउंट नंबर। तो you get only one PAN in your name और in your address. PAN is a 10 digit number, जिसमें से पहले 4 डिजिट एक रैंडमली सिलेक्टेड स्पेशल कोड होता है। यस, उसके बाद का जो नेक्स्ट, uh, यू नो नंबर्स के पहले का आपका जो नंबर होता है, ये आपका सरनेम होता है। जैसे अगर मान लीजिए मेरे केस में है बी क्यू के पी एस, तो sarda इज माय सरनेम, तो वो उसका इनिशियल होता है। देन अगेन चार नंबर्स आते हैं, क्या आते हैं? चार numbers which is again randomly selected, and last दो कोड, यस, ये आपका स्टेट एंड रैंडम कोड होता है, ये आपका state code and random code होता है। तो इस तरीके से आपका टेन डिजिट नंबर बनता है। मुझे एक बात बताइए, पैन जो है ये आप कहाँ से अप्लाई करते हैं? वेबसाइट कौन सी है पैन को अप्लाई करने के लिए? ये जो पैन अलॉट करने का काम दिया गया है ये किसको दिया गया है? जानते हो आप, जानते हो, बिलीव मी जानते हो, बस प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स हम लोग घुमा रहे हैं फटाफट, क्योंकि पढ़ो तो हद कर दो यार, वरना प्रोग्राम रद्द कर दो। पैन इशू कौन करता है? Is it the income tax department और there is somebody who on behalf of income tax department? हाँ, ये समबडी कौन है? चलो ऑनलाइन वालों जल्दी से बताओ, नहीं याद आ रहा? अप्लाई करते वक्त, हाँ, एनएसडीएल, एनएसडीएल इशू करता है। ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये एनएसडीएल को दिया गया है, राइट। तो आपका जो पैन नंबर और टैन नंबर है ये दोनों कौन इशू करता है? एनएसडीएल इशू करता है। दोनों में कौन इशू करता है? एनएसडीएल इशू करता है। यस और नो? अच्छा मुझे एक बात बताइए, पैन अप्लाई करने के लिए फीस कितनी लगती है? मैं वो नहीं बोल रहा हूं जो आप लेते हैं। <coughs> बिल्कुल सही जवाब, एक सौ सात रुपए लगता है टोटल फीस पैन को क्या करने के लिए, अप्लाई करने के लिए। पैन अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति के पास नहीं है, बराबर है, तो क्या उसे कोई डिक्लेरेशन देना पड़ता है? नहीं, नॉट प्रोविजनल पैन। अगर किसी के पास पैन नहीं है, अच्छा ये मैं आपको अपफ्रंट बता दूं, ये मैं एक्स्ट्रा ज्ञान है जो मैं आपको दे रहा हूं, आप मेरा ही फास्ट ट्रैक देखेंगे तो उसमें मैं सीधा आकर के बताऊंगा पैन के लिए ये एप्लीकेबिलिटी है, ये फीस है, game over. But regular batch में आपको जब तक कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिले तब तक के मजा नहीं आएगा। तो मुझे जल्दी से बताइए, पैन अगर मेरे पास नहीं है, सपोज कर लीजिए बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए पैन लगता है, बोलो हाँ, यस। अगर बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए पैन लगता है and suppose if I do not have PAN, तो कोई ऑल्टरनेट सोल्यूशन है मेरे पास? आधार लगा दो, नहीं, बट पैन मैंडेटरी है बैंक अकाउंट के केस में, वहां आधार नहीं लगता है। income tax रिटर्न भरते वक्त पैन और आधार अल्टरनेटिव है, पर बैंक अकाउंट के लिए पैन मैंडेटरी आता है, बिकॉज आप फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर जमा कराओगे तब भी वो आपसे पैन मांगेगा। हम्म, ये देखो यहां गड़बड़ होती है। बट अगर सोचो आज तुम्हें इस बात का जवाब मिल गया, डोंट यू थिंक आप प्रोविजनली भी कॉन्फिडेंट रहोगे और प्रैक्टिकली भी कॉन्फिडेंट रहोगे? चलिए जवाब बताता हूँ। फॉर्म नंबर सिक्सटी, फॉर्म नंबर सिक्सटी, कोई भी बैंक अकाउंट जब ओपन होता है, जरा ध्यान से सुनिएगा, ये फॉर्म का फॉर्मेट income tax ने दिया है। अगर आप किसी बैंक अकाउंट को ओपन करने जा रहे हैं वहां पे पैन नंबर मैंडेटरी होता है, और अगर आपके पास अगर पैन नंबर नहीं है तो आपको फॉर्म नंबर सिक्सटी डालना पड़ता है। क्या डालना पड़ता है? फॉर्म नंबर सिक्सटी भर के देना पड़ता है that I undersigned do not have a PAN number. आपको एक क्लियर कट डिक्लेरेशन देना पड़ता है कि भैया मेरे पास पैन नंबर नहीं है, इसके लिए फॉर्म नंबर सिक्सटी लगता है। यस, अच्छा जी सर, अब पैन अगर आपको लेना है तो क्या-क्या कंडीशन है, क्या-क्या क्राइटेरिया है, एक-एक करके देखते हैं। सबसे पहले All those who require PAN, point number 1, if the total income exceed basic exemption limit. अगर आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर जा रही है तो आपको पैन लेना है। बात समझिएगा, बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर अगेन 2.5, 3 और 5 डिपेंडिंग अपॉन योर एज। तो अगर आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर जा रही है आपको पैन नंबर लेना है। यस। दूसरी बात, दूसरी बात, person carrying on any business और profession whose sales turnover और ग्रॉस रिसीट एक्सीड 5 लाख। अगर कोई भी व्यक्ति बिजनेस या प्रोफेशन कैरी ऑन कर रहा है, क्या कर रहा है बेटा? अगर कोई भी व्यक्ति बिजनेस या प्रोफेशन कैरी ऑन कर रहा है एंड, एंड उसकी जो सेल्स है, ग्रॉस रिसीट है या टर्नओवर है, ये 5 लाख रुपीस से ऊपर जाने वाला है, तो आपको क्या लेना है? उस बिजनेस से रिलेटेड पैन लेना जरूरी है। यस, उस बिजनेस से रिलेटेड क्या लेना जरूरी है? पैन। बट अगर आप देखेंगे कंपनीज के केस में 5 लाख तक के सेल्स के लिए वो वेट नहीं करते, फर्म के केस में 5 लाख तक के लिए वो वेट नहीं करते, वो पहले ही पैन निकाल लेते हैं। वाई? बिकॉज कम-, यू नो, कंपनी के इनकॉर्पोरेशन के टाइम पे, कंपनी के इनकॉर्पोरेशन के टाइम पे या इनकॉर्पोरेशन के बाद स्पेसिफिकली तुरंत ही वो क्या कर देते, पैन को अप्लाई कर देते। जैसे ही सिन नंबर आता है वो तुरंत पैन को क्या कर देते, अप्लाई कर देते। But every person who is carrying on business और प्रोफेशन, उसको पैन लेना है अगर उसकी टोटल सेल्स या टर्नओवर, हम प्रॉफिट की बात नहीं कर रहे, टोटल सेल्स या टर्नओवर कितने से ऊपर चल जाए, 5 लाख रुपीस से ऊपर चल जाए, उसको पैन लेना है। Next, every person who is required to furnish a return of income under section 139 4A। 139 4A के अंदर में आप अगर रिटर्न भरना है तो आपको क्या लेना जरूरी है, पैन लेना जरूरी है। Now who all are required to file a return under 139 4A? Charitable trust. Please write down charitable trust. तो चैरिटेबल ट्रस्ट को पैन नंबर लेना जरूरी है क्योंकि उसको रिटर्न 139 4A में डालना पड़ता है, तो उसको पैन नंबर लेना जरूरी है। तो चलो फटाफट बताओ कौन-कौन को पैन लेना जरूरी है। Every person whose income exceed basic exemption limit. दूसरा अ ट्रस्ट। तीसरा कैरिंग ऑन बिजनेस और profession if the income exceed 5 lakh. चौथा हो क्या रहा था जरा समझिएगा, कैसे कैसे पैन का प्रोविजन डेवलप हुआ है। Every person being a resident other than individual if financial transaction exceed 2,50,000। अब जरा सोच के देखिए, ये जो ट्रस्ट है, एओपी है, बीओआई है, राइट, इनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर जाती ही नहीं थी क्योंकि ये लोग कहीं ना कहीं क्या कर लेते थे, एग्जम्पशन या डिडक्शन क्लेम कर लेते थे। भारत सरकार को समझ में आया ये जो ट्रस्ट है, लोग ट्रस्ट बनाते हैं और ट्रस्ट की जो इनकम है ये कहीं ना कहीं एग्जम्प्ट है, और जो ट्रस्ट को कंट्रीब्यूट कर रहा है वो क्या क्लेम कर रहा है, डिडक्शन क्लेम कर रहा है।
ये दोनों अंधाधुंधी में चल रहे हैं। इनके ऊपर लगाम लगाने के लिए इन्होंने प्रोविजन लेके आया। If you are resident, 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 if you are resident other than individual, individual छोड़ के आप कोई भी हैं, मतलब आप एचयूएफ हैं, आप फर्म हैं, आप कंपनी हैं, आप एओपीबीओआई हैं, एजेपी हैं, अगर आपके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन साल भर के 2,50,000 के ऊपर चले गए, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन साल भर के भी 2,50,000 रुपए के ऊपर चले गए, आपको रिटर्न भरना, सॉरी पैन अप्लाई करना है। यस, सो 1 2 3 स्टार्ट। पहला वापस से रिवाइज, मेरे साथ बार बार रिवाइज करें। पहले अगर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ऊपर है इनकम तो आपको पैन लेना है। दूसरा, चैरिटेबल ट्रस्ट को पैन लेना है, मैंडेटरीली लेना है। यस, अच्छा मैं आपको कुछ और भी चीजें बता दूं, आगे चल के फिर क्लैरिफाई करूंगा। ये जो चैरिटेबल ट्रस्ट होते हैं ना, इनको, अ, चैरिटी कमिश्नर के पास रजिस्टर करवाना पड़ता है। चैरिटेबल ट्रस्ट को उस टाइम पे आपको पैन साथ-साथ में देना पड़ता है ताकि वो ट्रस्ट क्या हो पाए, रजिस्टर्ड हो पाए। यस, ट्रस्ट डीड के अंदर में उसका पैन नंबर मेंशन करना होता है। तीसरा, <coughs> every person other than individual whose financial transaction in total exceed two lakh fifty thousand, in total aggregate exceed two lakh fifty thousand. Next, अब देखिए प्रॉब्लम क्या थी। पहले ये होता था कोई पर्सन अगर कंपनी का डायरेक्टर बनने जा रहा है, प्राइवेट कंपनी का डायरेक्टर बनने जा रहा है, ये क्या करता था आपको पता है क्या? गजब का काम करता था, ये डिन नंबर अप्लाई करता था, डिन डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये डिन अप्लाई करने जाता था। अब डिन अप्लाई करने के लिए one of the mandatory document क्या था? पैन। अब ये बोलता था income tax के हिसाब से मेरी तो इनकम बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ऊपर जा ही नहीं रही, तो मेरे को तो पैन अप्लाई करना मैंडेटरी नहीं है। पर डिन उसको मिलता ही नहीं था क्योंकि one of the mandatory document was PAN. Yes, तो ऐसे केसेस के अंदर में यहां अमेंड किया गया, income tax में अमेंड किया गया और लिखा गया कि इनमें से अगर आप कोई भी पोजीशन ले रहे हैं, आप डायरेक्टर बनने जा रहे हैं, आप पार्टनर बनने जा रहे हैं, आप ट्रस्टी बनने जा रहे हैं, आप मेंबर बनने जा रहे हैं, आप कर्ता बनने जा रहे हैं, आप सीईओ ऑफ पॉलिटिकल पार्टी बनने जा रहे हैं, आपको पैन लेना है इररिस्पेक्टिव ऑफ योर इनकम। तो आपको पहले पैन लेना है, बाद में आपकी इनकम देखी जाएगी क्या करना है। So every person who is managing director, partner, trustee, founder, कर्ता, प्रिंसिपल ऑफिसर, ऑफिस बेरर और any other person referred in four above, yes competent to behalf on the above person, आपको क्या लेना है? पैन लेना है। तो बताइए, सोच के बताइए, विजय किसी कंपनी का डायरेक्टर बनने जा रहा है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनने जा रहा है, पर विजय की इनकम है 2 लाख रुपीस साल भर की, तो बताइए क्या विजय को पैन लेना है? आंसर इज यस, पैन लेना है आपको। क्लियर है? सो चलो स्टार्ट अगेन। पहला, ये ओल्ड क्राइटेरियाज है पैन लेने के। इस साल नोटिफिकेशन ला करके उन्होंने 3 क्राइटेरिया और ऐड किए। हम्म, बताओ पॉइंट नंबर 1। <coughs> Income exceed basic exemption limit. दूसरा, दूसरा चैरिटेबल ट्रस्ट। तीसरा बिजनेस का टर्नओवर 5 लाख। चौथा financial transaction of other than individual exceed 2,50,000। पांचवा who is, who is holding a position of MD, director, कर्ता, पार्टनर, ट्रस्टी एटसेट्रा, इनको क्या लेने की जरूरत है? पैन लेने की जरूरत है। क्लियर है मालिक? अच्छा जी, इस साल, इस साल और तीन चीजें ऐड की गई है, क्योंकि जब आप बेयर एक्ट पढ़ेंगे तो उसमें नेक्स्ट पॉइंट लिखा था any other person so specified, और निर्मला सीतारमन जी ने क्या किया, नोटिफिकेशन लाके बोल दिया अब इन तीन लोगों को भी और पैन लेने की जरूरत पड़ जाएगी। यस, तो अगर आप देखेंगे मैंने इसको इधर लिखा और इसको अलग से लिखा, उसका एक ही रीजन था, वो एक्ट का पार्ट नहीं है, नोटिफिकेशन के थ्रू आया हुआ है। जिस दिन नोटिफिकेशन विड्रॉ हो गया इनको भी पैन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर है? तो तीन लोगों को और पैन लेना है। चलिए देखते हैं कौन कौन से। पहला, every person if deposit in cash in his one और more account with a bank, cooperative bank, post office, aggregates during the financial year is 20 lakh और मोर। देखिए होता क्या था, लोग इतने गजब के हैं, भारत के लोग इतने तेजस्वी हैं, ब्लैक का कैश पड़ा है, अलग-अलग अकाउंट में क्या करवाते हैं, कैश डिपॉजिट करवाते हैं, बराबर है। जिस अकाउंट में कैश डिपॉजिट करवाया जा रहा था, ये लोग क्या करते थे, पैन देते ही नहीं थे और कैश डिपॉजिट हो रहा है, राइट। दो तरफ से इनको टाइट किया। पहला, आरबीआई को बोला तुम क्लियर कट बोल दो बैंक अकाउंट ओपन होना है तो पैन चाहिए। सपोज इसका अल्टरनेटिव क्या था, फॉर्म नंबर 60 भर दे और अवॉइड कर दे कि मेरे पास पैन है ही नहीं। तो लोग क्या करते थे, इतने गजब के लोग थे कि फॉर्म भर देते थे, फॉर्म नंबर 60 में डिटेल डाल देते थे, मेरे पास पैन है ही नहीं। अब, अब ये क्या करते थे, डिपॉजिट करते थे। जब ये डिपॉजिट करते थे, जब ये क्या करते थे बेटा, डिपॉजिट करते थे, तब की रिक्वायरमेंट थी नहीं कुछ। सरकार ने लाया, बोला बेटा 20 लाख के ऊपर साल भर में इन एग्रीगेट, चाहे तुम सेविंग अकाउंट में डिपॉजिट करो या तुम पोस्ट ऑफिस में डिपॉजिट करो या तुम <coughs> यू नो कोऑपरेटिव बैंक में डिपॉजिट करो, 20 लाख के ऊपर का अगर कैश डिपॉजिट हो रहा है, कैश डिपॉजिट, आरटीजीएस ट्रांसफर कवर नहीं हो रहा इसमें, एनईएफटी ट्रांसफर कवर नहीं हो रहा, कैश डिपॉजिट अगर 20 लाख के ऊपर हो रहा है तुमको पैन लेना जरूरी है, काम खत्म। यस, Next, every person who intend to withdraw the cash from one or more account is 20 lakh और मोर। अगर मान लीजिए आप बैंक से विड्रॉ भी करना चाह रहे हैं 20 लाख से ऊपर साल भर में इन एग्रीगेट, तो भी आपको क्या देना जरूरी है? पैन। वैसे एक कंप्लायंस तो आप भी जानते होंगे, 50,000 से ऊपर आप वैसे ही विड्रॉ कर रहे हैं तो आरबीआई ने ही बोला है पैन लेना है। income tax ने क्या बोला है? 20 lakhs. Next, any person who intend to open a current account और सीसी account with a bank, cooperative bank और पोस्ट ऑफिस। अगर आप करंट अकाउंट ओपन करना चाह रहे हैं, आप सीसी अकाउंट ओपन करना चाह रहे हैं, तो आपको क्या जरूरी है? पैन नंबर जरूरी है। यस, क्लियर कट इन्होंने लिख करके दे दिया। वैसे मेरे को ये लगता है जब आरबीआई ने बहुत क्लियर कट आपको गाइडलाइंस दी हुई है, सेम आरबीआई की गाइडलाइंस को कॉपी किया जा सकता था कि 50,000 से ऊपर दे दो, ये दे दो, नहीं, इन्होंने अपनी ही गाइडलाइन निकाली हुई है, इन्होंने अपनी गाइडलाइन निकाली हुई है। चलिए अब पूरे सातों एक साथ बोलो। पहला, <coughs> income exceed 2,50,000, charitable trust, sales exceed 5 lakh, हाँ, if financial transaction of other than individual exceed 2,50,000, holding a position, holding a position, director, MD, trustee, करता, सीईओ। फिर any other person, any other person में कितने? 3। पहला, अगर आप डिपॉजिट कर रहे हो 20 लाख या उससे ज्यादा, विड्रॉ कर रहे हो 20 लाख या उससे ज्यादा, सीसी अकाउंट, करंट अकाउंट ओपन कर रहे हो, तो आपको पैन लेना है। गजब की चीज सुनिए, गजब की चीज सुनिए। अब इसके साथ साथ कुछ और चीजें भी आई, इसके साथ साथ कुछ और चीजें भी आई। सबसे पहले सेक्शन 139 ए फाइव ई ऐड किया गया। जरा समझिए ये है क्या। भारत सरकार ने एक डेटा निकाला, भारत एक एक प्रोविजन का मीनिंग समझा रहा हूं, सुनना। भारत सरकार ने एक डेटा निकाला, डेटा निकाल करके देखा कि आज मैक्सिमम सुविधा जितनी भी है भारत सरकार की वो कहीं ना कहीं आधार लिंक्ड है, नॉट पैन लिंक्ड। तो भारत सरकार ने जब डेटा निकाला तो देखा more than 98 crore people have Aadhaar, but there are only 40 crore people who has PAN. उन्होंने देखा मां कसम, मतलब भारत सरकार से जब लेने की बारी आती है तो 100 करोड़ लोग रेडी है लेने के लिए, और जब देने की बारी आती है तो सिर्फ 40 करोड़ है। और वो भी क्यों? क्योंकि कंपनियों की टीडीएस काटेगी, तो लोगों ने ले लिया, नहीं तो वो भी नहीं लेते। Nirmala Sitharaman, what a fine brain. Nirmala दीदी ने क्या किया? निर्मला दीदी ने बोला कि अब आधार, आधार के जगह पैन भी चलेगा, पैन, पैन के जगह आधार भी चलेगा। तो पहले क्या था, पैन एंड आधार, उनने बीच का वर्ड हटा दिया, लिख दिया पैन और आधार। इसलिए अब जहां जहां पे पैन है वहां वहां पे और पे आधार आ गया। मेरी बात समझ में आ रही है सभी को? हाँ या ना? पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, पॉइंट नंबर 2, इनने क्या किया, इन्होंने दूसरी बात बोली, if A person has Aadhaar but do not has PAN, समझना, if a person has Aadhaar but do not have PAN, income tax department will allot him a PAN. If a person has Aadhaar but do not have PAN, income tax department will allot him a PAN. यानी अब आपके पास पैन नहीं है, आपने आधार कोट कर दिया income tax के किसी भी कंप्लायंस में, income tax डिपार्टमेंट आपके नाम को सर्च करके, आपके डेटा को सर्च करके चेक करेगा आपके नाम पे कोई पैन है या नहीं है, और अगर पैन नहीं है तो ये आपको ऑटोमेटिक एक पैन अलॉट कर देगा। फायदा क्या हुआ? फायदा ये हुआ ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास क्या आ गया, पैन आ गया, और भारत सरकार के पास डेटा आ गया। अब इस पैन के भरोसे इन लोगों ने असेसमेंट्स ओपन करने चालू कर दिए, क्योंकि ये आदमी का इनकम तो कमा ही रहा होगा या कुछ तो सोर्स लेके आ रहा होगा, इसके सोर्स ढूंढो। That was the game changer जिससे tax रेवेन्यू बढ़ गया। समझ में आई बात? अब वर्ड पढ़ो, मीनिंग समझ में आएगा लॉ में क्या लिखा है। Every person, every person who has not been allotted PAN but possess Aadhaar number may furnish his Aadhaar number in lieu of PAN. मान लीजिए आपके पास क्या नहीं है, पैन नहीं है पर आधार है, may furnish the Aadhaar number in lieu of PAN and such person shall be allotted a PAN. May नहीं लिखा है, shall लिखा है। Such person shall be allotted a PAN, तो खुद होके हम दे देंगे। दूसरी बात, if he has allotted the PAN, he has to intimate his Aadhaar number and intimate or quote his Aadhaar number or lieu in lieu of his PAN. Aadhaar and PAN linking provision. Aadhaar and PAN को, पैन को क्या करने की जरूरत है, लिंक करने की जरूरत है। वैसे अगर आपको याद हो, अभी 30 जून 2023 लास्ट डेट थी आधार और पैन को लिंक करने की। अब इसके बाद क्या लिंक नहीं हो पाएगा? भाई साहब आज भी हो पाएगा। हजार रुपए इज द फीस, हजार रुपए इज द फीस। 30 जून 2023 तक के लास्ट डेट थी, ये डेट लिख के रखी है, last date to link PAN oblique Aadhaar 36 2023, fees thereafter rupees 1000। तो सेक्शन, सबसेक्शन फाइव ई क्या कह रहा है? सबसेक्शन फाइव ई कह रहा है भैया अगर आपके पास क्या नहीं है, बोलो जल्दी से, पैन नहीं है, सॉरी पैन नहीं है, आधार है, वो आपको ऑटोमेटिकली क्या अलॉट कर देंगे, पैन अलॉट कर देंगे। क्लियर है मालिक? एक सवाल है, तो क्या आप पे पेनल्टी लगाई जाएगी फॉर नॉट हैविंग पैन?
नहीं। भारत सरकार ने इतना समझदारी वाला काम किया, उन्होंने बोला अगर हमने तुरंत पेनल्टी लगा दी इस आदमी के ऊपर, ये आदमी क्या करेगा, डिस्प्यूट डाल देगा, और इतने डिस्प्यूट ऑलरेडी पेंडिंग है, इसमें इसका एक और डिस्प्यूट कहाँ ले। उन्होंने बोला पहले इसको नेट में तो लेके आओ, बाद में इसको पे लेंगे, पहले नेट में तो ला लो, फिर तो पे ही देंगे। यस और नो? सिंपल गेम किया उन्होंने, enter the company, go on the top, change the company. समझ में आ रही बात? अच्छा जी, फर्दर सिक्स ए और सिक्स बी सबसेक्शन भी ऐड किया गया, सिक्स ए सिक्स बी भी ऐड किया गया। क्या कहा गया बताइए। निर्मला सीता जी ने क्या किया, निर्मला सीतारमन जी ने क्या किया, इन्होंने बोला कि हम कुछ ट्रांजैक्शन बताएँगे, this is the newest thing जो होने वाला है और ये रिसेंटली होने वाला है, मेरी बात समझना, ये बहुत न्यूएस्ट थिंग है जो होने वाला है। income tax डिपार्टमेंट ने कहा हम कुछ ट्रांजैक्शन ऐसे होंगे जो आपको बताएँगे, some transactions will be there which will be specified to you. Under that transaction, person giving the PAN must authenticate this PAN and person receiving the PAN must also authenticate the PAN. मतलब ये किस तरीके से होगा जरा समझिए। Income tax department will enlist number of items for which PAN should be mandatory and this PAN must be authenticated. Yes, इसमें क्या किया जाएगा, मान लीजिए मैं आ रहा हूं आपके पास कोई ट्रांजैक्शन करने के लिए, बराबर है, और if I have to at all give you a PAN number, I will give you a PAN number and authenticate it. You will receive my PAN and you will generate an authenticator code. अब ये कैसे होगा? सिंपली ओटीपी बेस्ड ट्रांजैक्शन। मतलब मान लीजिए अगर आप लोन अप्लाई कर रहे हैं, अब जो लोन आपका कर रहा है, मान लीजिए एल एन टी फाइनेंस है जो विजय का लोन कर रहा है, अब एल एन टी फाइनेंस वाला क्या करेगा, आपसे पैन मांगेगा, एल एन टी पैन मांगेगा आपसे। विजय जब पैन देगा वो इस पैन को ऑथेंटिकेट करेगा ओटीपी बेस्ड ट्रांजैक्शन में, बराबर है, ओटीपी बेस्ड ट्रांजैक्शन में ऑथेंटिकेट करेगा। अब वो आपको बोलेगा आप अपना ओटीपी डालो। द मोमेंट आपने ओटीपी डाला, आपने अपना पैन ऑथेंटिकेट कर दिया, सामने वाले ने आपका पैन एक्सेप्ट कर लिया। अब इस तरह का पॉइंट लाया क्यों, इसका मन में सवाल उठना चाहिए आपके, इस तरह का पॉइंट आया क्यों, पूछो ना क्यों। स्कैम नहीं देखते हो आजकल, बड़े स्कैम हो रहे हैं धरती पे, क्या पता आपके नाम से कौन क्या कर रहा है। यहां तो भैया फेक इंस्टा आईडी भी बन जाती है। यहां तो आप द मोमेंट आप किसी को अपना पैन दे रहे हैं, जमतारा करके एक सीरीज देखिएगा, आप एक जगह अपना पैन देते हो, कितने जगह पे वो घूमता रहता है। उन्होंने कहा कि भैया अगर ये ओरिजिनल व्यक्ति है तो इसका पैन फोन नंबर से लिंक्ड होगा, ऑथेंटिकेट कर दिया मतलब कल चल के वो डिनाई नहीं कर सकता कि मैंने ये डिटेल दी नहीं, मेरा ये डॉक्यूमेंट है ही नहीं, मेरे को इन्फॉर्मेशन पता ही नहीं। ऑथेंटिकेट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ऑथेंटिकेट। एंड ऑथेंटिकेट करने का तरीका क्या है, ओटीपी। मैं आपको बता दूं ऑलरेडी इस तरीके का ट्रांजैक्शन होने लग गया है। यस, एक प्रॉपर लिस्ट आनी बाकी है, पर ये लिस्ट अब तक आई नहीं है, पर automatically many transaction specifically loans और जहां पे पैसा इन्वॉल्व है वहां पे ये ओटीपी बेस्ड ट्रांजैक्शन होने लग गया है। मैं आपको एक और बताऊं, इसे ऑथेंटिकेट करने के लिए डीजी लॉकर को यूज किया जा रहा है।
इसे ऑथेंटिकेट करने के लिए क्या किया जा रहा है? डीजी लॉकर को यूज किया जा रहा है, क्योंकि डीजी लॉकर में आपका आधार, पैन और अदर डिटेल्स ऑलरेडी होती है and that is more secured, तो उसको ये यूज किया जा रहा है। समझ में आ रही है बात? सो सिक्स ए सिक्स बी पढ़िए। Every person entering into such transaction, क्या लिख रहे हैं? सच ट्रांजैक्शन। सच ट्रांजैक्शन अब तक बताया है क्या? नहीं। तो such transaction is not specified to be prescribe shall quote his PAN oblique Aadhaar. अब ऑब्लिक का मतलब समझ रहा है, क्योंकि वर्ड था एंड, इसको कर दिया और, right. Pertaining to such transaction and also authenticate such PAN. Authenticate कैसे करेंगे बेटा? OTP based, OTP oblique DigiLocker. Yes, ये पर्सन एंटरिंग वालों के लिए, ये पर्सन रिसीविंग वालों के लिए है। जो रिसीव कर रहा है उसको भी ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा, तो वो आपको एक लिंक भेजता है, इस लिंक पे आपको क्लिक करके ऑथेंटिकेट करना पड़ता है। समझ में आ रही बात? So any document relating to the transaction referred above shall provide that PAN or Aadhaar as the case may be shall be duly quoted and also ensure that such PAN or Aadhaar is so authenticated. Such PAN or Aadhaar is so authenticated. Clear है? तो पैन के पूरे प्रोविजंस में पैन का पहला प्रोविजन पैन लेना किसको है, दूसरा प्रोविजन ऑटोमेटिक पैन आ जाएगा, तीसरा provision income tax department will enlist some of the transaction wherein they will ask you if you are giving the document, authenticate it. Person receiving the document should also authenticate it. Clear है? <coughs> सर क्या प्रोविजन खत्म हो गई? कमाल करते हो, अभी तो बाकी है भाई, रूल 114 बाकी है अभी तो। अभी तो क्या बाकी है? रूल 114। income tax डिपार्टमेंट से आप बिलीव करेंगे 1996 से एक गलती होते आ रही है। 1996 वाज द ईयर जहां से पैन एनरोल करना चालू हुआ, बराबर है? आप तो खैर शायद ही पैदा हुए होंगे उस टाइम पे। तो 1996 से income tax डिपार्टमेंट पैन चला रहा है। पैन लेना है, पैन लेना है, पैन लेना है, ये कहते आ रहा है। लेकिन एक सबसे बड़ी गलती पता है income tax डिपार्टमेंट से क्या हुई? उनने ये लिखा ही नहीं था कि पैन लेना कब तक है। अब होता क्या था, income tax department non compliance of PAN related provision के लिए सेक्शन 272 बी की पेनल्टी लगाता है। Non compliance of PAN provisions के लिए income tax department section 272 B की प्रोविजंस लगाता है। अब income tax डिपार्टमेंट क्या करता था, नोटिस भेजता था। income tax डिपार्टमेंट बोलता था, हो हेलो मिस्टर विजय, आपने पैन अप्लाई नहीं किया था, ये पेनल्टी, चलो दस हजार रुपए पेनल्टी भरो, दस हजार इज द पेनल्टी, दस हजार रुपए पेनल्टी भरो। असेसी कहता था <laughs> सर कैसी बातें कर रहे हो आप, थोड़ी तो अच्छी बात करो, कुछ भी, कुछ भी डॉक्यूमेंट मत दिया करो मेरे को। Have you gone mad? I am income tax officer, ये हो, मैं तुम्हें बोल रहा हूं तुम्हें दस हजार की पेनल्टी भरनी है, तुमने पैन नहीं लिया।
सर कैसी बातें कर रहे हो, लिखा कहाँ है कब तक लेना है? लेंगे। आपने ये थोड़े ना बताया कब तक लेना है, आपने तो ये बोला था लेना है, और लेना है तो हम मर्जी से लेंगे, हमारी तुम्हारे कहने पे थोड़ी ना लेंगे। ये तो मर्जी पे डिपेंड है ना, लेना कब है देना कब है, पॉइंट समझना। लेकिन एक मिनट, तुमने पैन नहीं लिया है, उसी की तो पेनल्टी है। हाँ सर मैं जानता हूं, पर तुम लगा नहीं पाओगे। लॉ ये थोड़ी नहीं लिखा था कब तक लेना है। income tax डिपार्टमेंट को 2021 में समझ में आया कि भाई ये लोग तो हमें <laughs> बेवकूफ बना रहे हैं। income tax डिपार्टमेंट ने तुरंत रूल लेके आया, रूल नंबर 114, और लिखा कौन से ट्रांजैक्शन में पैन कब तक लेना है, और अगर पैन यहां तक नहीं ले गया तो ही पेनल्टी का क्लॉज 272 बी आएगा। बात समझिएगा, यानी the penalty will be valid only when the due dates of having a PAN are not met. समझ में आई बात? तब तक के पैन की कोई, पैन के पेनल्टी की कोई इज्जत ही नहीं है। तो आइए चेक करते हैं कब तक के आपने लेना चाहिए था। <coughs> चेक करो बेटा, बताइए, एक एक करके बताइए, पैन पहले किसको लेना था? If income exceed basic exemption limit, अगर आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर जा रही है तो आपको असेसमेंट ईयर के 31 मई से पहले लेना है। <coughs> मतलब मान लीजिए अगर हम बात कर रहे हैं प्रीवियस ईयर 23-24 की, तो आपको 31 मई 2024 से पहले पैन ले लेना है। पूछो क्यों? अच्छा, does this make sense to you? Obviously yes. आप रिटर्न कब भरोगे? जुलाई। हेलो, आप जुलाई में रिटर्न भरोगे, रिटर्न भरने से पहले क्या चाहिए? पैन। तो अगर आप, अगर आप क्या है, आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर जा रही है, आपको क्या लेना है सर? पैन लेना है। कब तक लेना है? 31 मई, before the 31 May of the assessment year. दूसरा, दूसरा क्या था? Charitable trust. Charitable trust before the end of financial year, that is previous year. Before the end of financial year, that is previous year. इससे पहले आपको क्या करना है? पैन लेना है ईयर एंड होने से पहले। तीसरा था जिसका सेल्स टर्नओवर कहां तक के है बेटा? 5 लाख, इसको भी ईयर एंड से पहले पैन ले लेना है। इसको भी क्या करना है? ईयर एंड से पहले पैन ले लेना है। फिर जिसके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन 2,50,000 से ऊपर जा रहे होंगे अदर देन इंडिविजुअल, 31 मई से पहले पैन लेना है। डायरेक्टर पार्टनर ट्रस्टी 31 मई से पहले पैन लेना है। 31 मई से पहले क्या लेना है बेटा? पैन लेना है। यस और नो? चलिए आइए <clears throat> बोलो।
बिल्कुल सेक्शन 139 फोर ए आएगा इसी चैप्टर में, वहाँ पे हम देखेंगे कि जैसी इनकम बिफोर क्लेमिंग एग्जम्पशन अगर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है तो आपको रिटर्न भरना है, साथ साथ में उस चैरिटेबल ट्रस्ट को ऑडिट भी करवा देना पड़ता है अगर इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर जा रही है तो। यस, चलो जी 1 2 3 स्टार्ट। अच्छा, इसको कट शॉर्ट करूँ थोड़ा सा, आपको नहीं लगता कि, अ, बिजनेस है और चैरिटेबल ट्रस्ट है, इसको ईयर एंड से पहले लेना है, बाकी सबको थर्टी फर्स्ट मई से पहले लेना है। अब 3 क्राइटेरिया और आए थे नोटिफिकेशन के थ्रू, अब इनका भी पैन कब तक लेना है, सरकार ये गलती नहीं कर सकती थी क्योंकि ऑलरेडी की थी, इन्होंने लाते वक्त साथ में ही बोल दिया इनको पैन कब तक के लेना है। पहला था डिपॉजिट, दूसरा था विड्रॉ, याद आ रहा है क्या? डिपॉजिट या विड्रॉ करने से एटलीस्ट 7 डेज बिफोर, डिपॉजिट या विड्रॉ करने वाले हो उसके 7 दिन पहले ही तुमको पैन लेना है। अब सोचो सरकार ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि कैश आता था, कैश तुरंत डिपॉजिट होता था, समझ में आ रही बात, और तुरंत डिपॉजिट होके या तो वो दूसरे अकाउंट में चल जाता था या तो फिर से विड्रॉ हो जाता था। सरकार ने गेम ही चेंज कर दिया, बोले 7 दिन पहले पैन लेके आओ, तुमको डिपॉजिट करना है या तुम्हें 7 दिन पहले पता होना चाहिए। समझ में आ रही बात? दूसरी बात, आज पैन निकलने को कितना मिनट लगता है? हार्डली आधा घंटा, इंटरनेट की स्लो स्पीड पकड़ करके आपका पैन निकल जाता। आप निकाल लो, 7 दिन बाद कैश डिपॉजिट करो। तो लोग आज भी इसको यूज कर रहे हैं, पर पहले पैन निकाल देते और 7 दिन बाद डिपॉजिट करते हैं। नेक्स्ट, आपको सीसी अकाउंट ओपन करना है, इसमें भी 7 दिन बिफोर। क्लियर है मालिक? आओ रजिस्टर में, रजिस्टर में आरबीआई के अकॉर्डिंग आपके अकाउंट में पैन ऑलरेडी लिंक्ड होगा, फिर तो फिर बैंक ने गलत किया है। निकल सकते हैं बट 50,000 के ऊपर कैशियर आपसे माँगता ही है। पॉसिबल है 60 भरा होगा, बट फिर वो क्या बोलते हैं, ईयरली केवाईसी अपडेट में बोलते हैं पैन अभी तक आपने नहीं लिया, पैन अप्लाई करो नहीं तो आपका अकाउंट फ्रीज हो जाएगा। तो टेक्निकली आपने अगर 50,000 विदाउट पैन निकाला है तो ये कंफर्म बैंकर की गलती है कि उसने ध्यान नहीं दिया। यस, 139 है पैन। हम्म, सुनो इधर थोड़ा सा बाजू में प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स भी लिख के रखो। Practical aspects, if having no PAN, बोल बेटा, फाइल फॉर्म नंबर 60।
PAN issued by NSDL. हम्म, ये आपकी बुक में होने चाहिए, पर आपको कुछ नहीं दिया जाता। ये सब एक्चुअली काम आता ये है, क्लाइंट आकर के पूछता है पैन के लिए क्या डॉक्यूमेंट लाऊं, आपको पता ही नहीं, आप गूगल करते, जबकि आपके सिलेबस में ये होना चाहिए रादर देन ये पैन, ये कंप्लायंस है, हम वो लॉ लेके आएँगे फिर आप ये पैन डालेंगे, क-, कोई, कोई सेंस नहीं। प्रैक्टिकल अप्रोच रखो ना थोड़ा। New Syllabus जब आया इंस्टीट्यूट का, हमको बहुत होप्स थी एज अ टीचर, और New Syllabus में पता है इन्होंने क्या किया, इन्होंने बहुत जबरदस्त चेंज किया, मैं मतलब बता नहीं सकता, आप, आप शायद हंस दे। New Syllabus लाते वक्त इंस्टीट्यूट ने पिंक कलर के मॉड्यूल को ब्लू कलर कर दिया, एक बहुत बड़ा चेंज था। क्या किया यार तुमने, मतलब होप्स थे तुमसे, तुम उसको थोड़ा सा प्रैक्टिकल अप्रोच में लेकर के आओगे। हम्म। अच्छा एक सवाल है मेरा, पैन और टैन एक तो नहीं होता ना? पक्का? तो जो टैन होता है वो पैन से तो लिंक्ड नहीं होता ना? आई मीन टू से जो पैन नंबर है उसी के नंबर टैन को तो नहीं आते ना? ये पक्का है, श्योर है, best. PAN is different and TAN is different. PAN है तो टैन लेना जरूरी है, ऐसा कुछ लॉ नहीं है। <coughs> एक सवाल और पूछूं क्या, थोड़ा सा प्रैक्टिकल है। अ, पैन नंबर पे फोन नंबर होता है क्या? लिंक तो होता है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। फोन नंबर होता है क्या? लाइक आधार, आधार पे फोन नंबर होता है। नए जो आधार आप निकाल रहे हो ना, अगर आप नया आधार कार्ड निकालोगे तो उस पर फोन नंबर होता है, या आधार कार्ड आप अपडेट करा रहे हो तो अपडेटेड आधार कार्ड पे आपका फोन नंबर आता है, यस, और उस पर क्यूआर कोड भी आता है। अच्छा एक और सवाल है, एचयूएफ का पैन सेपरेट होता है क्या? यस, तो उस पर एचयूएफ लिखा हुआ आता है क्या?
सर वो अ, जो नंबर्स के पहले ना वो इंडिविजुअल के लिए आई रहता है, फर्म के लिए और एचयूएफ के लिए भी रहता है।
<coughs> बराबर, हम्म, तो एचयूएफ लिखा हुआ आता है ना वो उसके अंदर में?
आइडेंटिटी नहीं रहती कि
बिल्कुल। आ जाओ बेटा, हम्म, बताओ, मैंडेटरी टू हैव पैन, बताओ भाई साहब किस किस को जरूरी है, मेरे को तो कुछ भी याद नहीं आ रहा। हम्म, Person whose income, इधर थोड़ा सा स्पेस छोड़ देना, exceed basic exemption limit. Second, charitable trust. Point number 3, if turnover or gross receipt exceed 5 lakh. Fourth, resident other than individual if financial transaction exceed 2.5 lakh. Fifth, person holding the position of, बोलो, director, MD, partner, member, CEO, founder, trustee. Sixth, any other person notified.
Deposit
If deposit in cash in aggregate exceed 20 lakh, if withdraw in cash in aggregate exceed, बोलो बेटा, 20 lakh, opening CACC account. बराबर है? इन तीनों को बताइए कब तक लेना है? At least 7 days before, at least 7 days before transaction word ठीक रहेगा।
बराबर। इन दोनों के लिए before thirty first May of assessment year word ठीक रहेगा। इन दोनों के लिए बिफोर ईयर एंड ठीक रहेगा। इसके लिए before thirty first May of assessment year.
Sir अगर सरकार को पैन को जनरेट करके दे देगी तो ज़रूरी थोड़ी है कि वो रिटर्न भरेंगे ही। ऐसे भी हो सकता है कि इनकम ही ना हो तो ना भरे।
बिल्कुल सही है, जरूरी थोड़ी ना कि भैया वो रिटर्न भरेंगे ही, पर हाँ एटलीस्ट सरकार को डेटा तो मिलना चालू हो जाएगा। उसने रिटर्न नहीं भरा, बट 142(1 को हम यूज करके उसको बोल तो सकते हैं फाइल द रिटर्न, अगर उसके ट्रांजैक्शन दिख रहे होंगे तो। ये पॉसिबल है ना।
अकाउंट लिंक है तो बैंक अकाउंट के
बैंक अकाउंट का वेरिफिकेशन करके हो सकता है उनको नोटिस इशू किया जाए। यस,
but but still there is penalty ना if a person is not filing return, अगर उन्होंने पहली बार भी नहीं करी है।
नहीं कोई जरूरत नहीं है। यस और नो? चलिए जी, इज दैट डन? अब आता है नेक्स्ट चीज के ऊपर, अब आता है नेक्स्ट चीज के ऊपर। सेक्शन 272, इधर आ जाओ। सेक्शन 272, हम्म, penalty for failure to comply with section 139A। जैसे कि मैंने आपसे पहले ही कहा, मैं पेनल्टी भी साथ-साथ में पढ़ा दे रहा हूं ताकि आपको यही क्लियर हो जाए इसको नहीं किया तो क्या होने वाला है। देखिए यहां पे दो तरीके की पेनल्टी है। यहां कितनी पेनल्टी है भैया? दो तरीके की पेनल्टी है। पॉइंट नंबर एक, अगर आपने पैन लिया ही नहीं and you are against the compliance of section 139A, for example 139A provides you the mandatory requirement to have a PAN, prima facie आपने 139A की कंप्लायंस नहीं किया, the penalty is of 10,000 rupees. The penalty is of 10,000 rupees. एक बात क्लियरली समझ लें, Income tax department कोई भी पेनल्टी डायरेक्टली नहीं लगाता। They first give you opportunity of being heard. This is a principle of natural justice. Principle of natural justice के तहत पहले उनको आपको क्या करना पड़ता है, शो कॉज नोटिस देना पड़ता है कि show cause why not penalty be levied for non compliance of this provision, और ये देने के बाद ही वो आप पे क्या लगा सकते हैं, पेनल्टी, अगर आपका जवाब अप्रोप्रिएट नहीं रहा तो। सो इन एनी केस जहां पे भी हम पेनल्टी पढ़ेंगे क्लियरली याद रखिएगा वो आपको जब तक OOBH नहीं दे देते ये पेनल्टी ऑर्डर वैलिड नहीं है। तो ये पेनल्टी ऑर्डर को वैलिड होने के लिए आपको OOBH देना जरूरी है। क्लियर है? So if a person fail to comply with the provision, fail to comply with the provision of section 139, penalty सीधी सीधी कितने रुपए है बेटा, 10,000 रुपए। अच्छा जी, अब कुछ केसेस ऐसे भी थे, कुछ केसेस कैसे थे मैं आपको बताता हूं। पैन तो दे दिया पर ये आपका है ही नहीं, पैन दे दिया ये आपका है ही नहीं, जो पैन नंबर दिया ये गलत दे दिया। ऐसे केस बहुत सारे हो रहे थे क्योंकि लोग क्या कर रहे थे, कई ट्रांजैक्शन में किसी और का पैन अटैच करते रहते ताकि दिखे भी तो उसकी इनकम दिखे, और लोगों को फर्क नहीं पड़ रहा था। टीडीएस कट रहा था कितना, 1%। इमेजिन कीजिए किसी कॉन्ट्रैक्ट के केस में, कॉन्ट्रैक्ट के केस में टीडीएस कितना कट रहा था, 1%, वो किसी और के रिटर्न में दिख रहा था, लोगों को फर्क नहीं पड़ रहा था उस 1% से। लोग क्या कर देते थे, अपने लेबर का पैन लगा दे, पैन चाहिए ना, हाँ एक काम कर इसके नाम से डिडक्ट कर दे पैन, बराबर है। अब लोगों को फर्क ही नहीं पड़ रहा था, लोग गलत पैन कोट करे जा रहे हैं, इनकम्प्लीट पैन कोट करे जा रहे हैं। सरकार ने इसके लिए भी पेनल्टी लगाई। सेक्शन 272 बी को अमेंड किया, कहा if a person is required to have PAN और आधार, fails और provide a false PAN और आधार और फेल टू ऑथेंटिकेट पैन और आधार, आप ऑथेंटिकेशन वाला जो क्लॉज आया ये नहीं कर पाए, या फिर आपने जो कोट किया यही गलत है, 10,000 फॉर ईच सच डिफॉल्ट, हर एक डिफॉल्ट के लिए 10,000 का penalty. Penalty can only be levied if person has given OOBH। तो आपको जब तक के OOBH देना मैंडेटरी है। ये लाइन लिखी हो या ना लिखा हो, पेनल्टी के लिए ये कॉमन लाइन है, ठीक है। इधर आ जाओ, पैन के नीचे एरो करके सिर्फ इतना लिख दो, section 272 B non compliance of section 139A penalty is equal to 10,000, game over. आपके शॉर्ट नोट साथ साथ में प्रिपेयर्ड, Exam के लिए ये पढ़ के चल जाना, काम खत्म। सी, मेरी जिम्मेदारी है मैं आपको रेगुलर नोट्स के अंदर में सब कुछ दूं जितना आपके मॉड्यूल में है। मेरी जिम्मेदारी ये भी है कि आपको क्लियर बता दूं बेटा तेरे को पढ़ना कितना है, बराबर।
और आप चार्ट्स देखोगे ना सर, डीटी के चार्ट्स, उसको तो मैंने 100 पेजेस के अंदर रखा है, 100 पेजेस के अंदर में, मतलब नो इफ नो बट, सीधा इतना कट्टू कट है, इतना पढ़ के जा, गेम ओवर, क्योंकि बहुत बड़ा है ये। चलिए, तो ये था पैन। अब पैन के बाद <coughs> पैन के बाद क्या जरूरी था बोलो जल्दी से? आधार। पैन के बाद क्या जरूरी था बोलो जल्दी से? आधार। यस और नो? आधार के लिए एक सेक्शन आया, लेकिन इसके पीछे की हिस्ट्री आपको पहले थोड़ा सा समझना जरूरी है। हिस्ट्री क्या थी? See, Aadhaar was a concept given by doctor Manmohan Singh. In 2011 doctor Manmohan Singh ने आधार नाम का कंसेप्ट लाया था। उन्होंने बोला भैया अमेरिका में जैसा ग्रीन कार्ड चलता है, ठीक उसी तरीके से इंडिया के लोगों को आइडेंटिफाई करने के लिए हमने क्या करना चाहिए, हमने आधार नाम की एक चीज लेकर के आना चाहिए। इनफैक्ट नाम भी उन्होंने ही रखा था आधार। यस, अब ये क्यों हो रहा था? Because of the Rohingya issue, जो म्यांमार से लोग कहाँ आ जा रहे थे, इंडिया में आ जा रहे थे, and it was very difficult to find out कि भैया ये इंडियन है या नहीं है, क्योंकि अगर इंडियन है तो इंडिया के सारे फंडामेंटल राइट्स एंड सारी सुविधा फिर उनको भी मिलनी चाहिए। यस, अभी रिसेंटली यूपी में एक केस चल रहा है, आप देखिए एक लेडी जो है वो नेपाल के रूट से कहाँ आ गई, यूपी में आ गई, या उसकी ऑलरेडी उधर शादी हो चुकी थी, यहाँ आकर के उसने एक आदमी से शादी कर ली, राइट, और अभी उसके ऊपर आईएसआईएस से लिंक होने के पॉइंट चल रहे हैं। अब कहीं ना कहीं ये इलीगल माइग्रेंट है जो आ रहे हैं। इसके बाद क्या हुआ, वो 2014 अब की बार मोदी सरकार, मोदी सरकार आ गई। मोदी सरकार ने देखा कि भैया कौन सा प्रोजेक्ट पेंडिंग है, उनमें से नने, you know, Manmohan Singh sir का ये प्रोजेक्ट उनको बहुत अच्छा लगा। उन्होंने बोला भैया ये पेंडिंग काम हम पूरा करेंगे, ये पेंडिंग काम हम क्या करेंगे, हम पूरा करेंगे, हम आधार को लॉन्च करेंगे। और भारत सरकार ने डिसाइड किया कि भैया हम हर गवर्नमेंट की फैसिलिटी को आधार से लिंक कर देंगे। अब इन्होंने ऐसा क्यों किया, मतलब हमारे पास रेशन कार्ड भी तो था। प्रॉब्लम ये थी रेशन कार्ड तो था पर रेशन कार्ड का डेटा भारत सरकार के पास था ही नहीं। तो भारत सरकार ने बोला इसी बहाने क्या हो जाएगा, जनगणना भी हो जाएगी और हर व्यक्ति का आधार हम हर चीज से लिंक कर देंगे। तो आधार नाम का कॉन्सेप्ट लाया गया और आधार नाम को क्या किया गया, हर चीज से लिंक कर दिया गया। पर प्रॉब्लम ये थी भारत सरकार का जो विजन था कि मैं इसको हर चीज से लिंक कर दूँगा, मतलब बैंक अकाउंट भी इससे लिंक होगा, मोबाइल नंबर भी इससे लिंक होगा, एवरीथिंग, मतलब आदमी का डेटा पूरा का पूरा आधार से निकल जाए, ऐसा हो जाना चाहिए। जैसे अमेरिका में होता है भैया उसका नंबर डाला तो आदमी का पूरा डिटेल सामने आ जाए, बस इस तरीके का कुछ आधार लाने की कोशिश की गई। भारत के लोग बड़े अजीब है सर, बात समझिएगा। जैसे उनसे मोबाइल नंबर बोला आपके मोबाइल नंबर इससे लिंक करो, आपके बैंक अकाउंट इससे लिंक करो, लोगों को पसंद नहीं आया। 2017 भारत सरकार के सामने एक नया चैलेंज खड़ा हो गया, क्योंकि इस आदमी ने क्या कर दिया, चैलेंज कर दिया किसको, भारत सरकार को। वो कहता है भैया मोबाइल नंबर ये मेरा पर्सनल आइडेंटिटी है, आज मेरा पूरा बैंकिंग मोबाइल से एसोसिएटेड है, अगर आपका आधार का डेटा लीक हुआ तो मेरा बैंक अकाउंट जीरो होने के चांसेस है, आप इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगे क्या, आप इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगे क्या? Now that also make sense, क्योंकि जो बात कर रहा था वो बहुत सही थी, जो बात कर रहा था वो बहुत सही थी, यस और नो।
मजेदार बात बताऊं आपको, इस केस को दरकिनार करते हुए भारत सरकार अपनी ही चाल चले जा रहा था। भारत सरकार बोलता है भैया 31 मार्च 2018 लास्ट डेट है, आपको अगर आधार आपने लिंक नहीं किया तो आपका जो पैन है ये इनवैलिड हो जाएगा और पैन ना होने की जो दस हजार रुपए की पेनल्टी है वो आप पे लग जाएगी। ये आदमी ने अपना केस फॉलो अप करवाया, उसने बोला कि सर एक मिनट, मैं यहां पे केस लड़ रहा हूं, कोई इज्जत है नहीं है आदमी की। वो बोल रहा है एक मिनट, आधार को आप मैंडेटरी नहीं कर सकते क्योंकि इसमें मेरा पर्सनल डेटा एसोसिएटेड है। भारत सरकार सामने नहीं आई, लेकिन आधार के जो हेड थे वो सामने आए। उन्होंने बोला आपका आधार बिल्कुल सिक्योर्ड है, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, चलिए मेरा डेटा हैक करके बताइए। बाकायदा उन्होंने आया ट्विटर पे अपना आधार नंबर डाल दिया। विद इन ट्वेंटी मिनट्स हैकर ने पूरी डिटेल निकाल कर उनको उनके ही आधार पे टैग कर दिया, उनके ही ट्विटर पे टैग कर दिया। और ये इतना ट्रोल हुआ, इतना ट्रोल हुआ, उन्होंने बोला भैया भैया जब आधार के हेड का ही डेटा सिक्योर्ड नहीं है तो ये हो ही नहीं सकता। और यही प्ली बना सुप्रीम कोर्ट के सामने। ठीक 31 मार्च 2018 भारत सरकार अड़ी थी, हम तो आज से आधार को लागू करेंगे। At the same time, at the same time supreme court में केस चल रहा है, शाम 5 बजे सुप्रीम कोर्ट डिसीजन देता है <coughs> ये जो प्रोविजन है आपके नंबर और अपने पर्सनल डिटेल को आधार के साथ लिंक करने की, ये अस्थगित रूप से हम लोग क्या करते हैं, पोस्टपोन्ड, मतलब हम इसके ऊपर अपना डिसीजन रिजर्व कर रहे हैं, पोस्टपोन्ड हो रहा है। कहते हुए कॉमा लगाया और लिखा however for the purpose of income tax Aadhaar will be valid. मतलब साइंस वालों का सिलेबस बढ़ा नहीं बढ़ा, आर्ट्स वालों का बढ़ा नहीं बढ़ा, कॉमर्स वालों का सिलेबस बढ़ गया और एक और नया सेक्शन ऐड हो गया one thirty nine double A, आ से आधार। और क्या लिखा, लिखा पैन अप्लाई करना है तो आधार जरूरी है, रिटर्न भरना है तो आधार जरूरी है, रिटर्न भरना है तो आधार जरूरी है, पैन अप्लाई करना है तो आधार जरूरी है। प्रोविजन आई 1 जुलाई 2017 से, 1 जुलाई 2017 से रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट को देते हुए इन्होंने कहा कि भैया अब आपको क्या करना है, आधार देना है, रिटर्न देना है, आधार देना है, और रिटर्न भरना है तो आधार जरूरी है, क्योंकि the that time PAN and Aadhaar था और नहीं था, बराबर है। अब आगे भी की बात सुनिए, अब आपको रिटर्न भरना है या पैन देना है तो आपको आधार जरूरी है। अब एक क्वेश्चन आया, मान लो हम जुलाई में ऑलरेडी थे, लोगों ने पूछा भाई मेरे पास तो आधार है ही नहीं, अब मैं क्या करूं, क्योंकि कई लोगों ने अप्लाई नहीं किया था। मैंने बोला मेरे पास तो आधार है ही नहीं, मैं क्या करूं। भारत सरकार ने एक और प्रोविजन ऐड करी, आपके पास आधार नहीं है आप एनरोलमेंट आईडी दो। आपके पास क्या नहीं है, आधार नहीं है, आप क्या करो, एनरोलमेंट आईडी दो। जब भी आप आधार अप्लाई करते हैं तो आपको एक एनरोलमेंट आईडी आता है चौदह अंकी का, बोले आप एनरोलमेंट आईडी दो। फिर तीसरा सिचुएशन अराइज हुआ, तीसरा सिचुएशन आया, आधार के जो प्रोविजंस थे उसके अंदर में लिखा था अगर आपने आधार नहीं दिया तो आपका पैन इनवैलिड हो जाएगा। तो एक केस था, एक केस था बिनय विश्वासम करके, ये अगेन सुप्रीम कोर्ट में चले गए। इन्होंने कहा कि आपने अपने लॉ को जो लिखा है ये गलत लिखा है। income tax डिपार्टमेंट, क्या हमने लॉ ही गलत लिखा है? बिनय विश्वासम, यस, आपने लॉ ही गलत लिखा है। आपने लिखा है अगर मैंने आधार और पैन को लिंक नहीं किया, if I do not link my PAN और Aadhaar, my PAN will go invalid. चलो let us assume a situation, if my PAN को आपने इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया, बराबर है, बाद में मैंने कंडोनेंस एप्लीकेशन डाल के आधार निकाल के अब मैं रीअप्लाई कर रहा हूं, अब क्या करोगे आप? वो बोले हम इसको वैलिडेट कर देंगे। उन्होंने बोला एक मिनट, आपने परमानेंट नंबर को इनवैलिड कर दिया, इसका वैलिडेशन पॉसिबल ही नहीं है। The word should have been inoperative rather than invalid. आप इनवैलिड वर्ड लिख रहे हो, यही गलत है, वहां पे इनऑपरेटिव लिखो ताकि उसे फिर से ऑपरेशन में लाया जाए। तो केस बना, आधार और पैन क्या नहीं हुआ, लिंक नहीं हुआ, या आधार और पैन के कंप्लायंस पूरे नहीं हुए, तो आपका अब पैन क्या कर दिया जाता था, इनऑपरेटिव। खैर आज इस प्रोविजन का कोई मतलब नहीं रहा, क्योंकि अब तो पैन दो या आधार दो, दोनों में से एक भी दो तो काम हो जाएगा। इस प्रोविजन में एक और इशू था, सोचिए क्या, आपने कहा रिटर्न भरना है तो आपको क्या जरूरी है, आधार। पर there was a issue, issue of a non resident. हम आधार तो सिर्फ उसी को दे रहे थे who are resident in India और who are citizen of India. तो जो नॉन सिटीजन है इंडिया के या जो नॉन रेसिडेंट्स है, इनको तो आधार मिल ही नहीं रहा, क्या ये रिटर्न नहीं भरेंगे फिर? दूसरा, a person residing in Jammu, Meghalaya and Assam. Assam और मेघालय तो मेन रोहिंग्या वाला इशू था, और जम्मू कश्मीर में भी इन्फिल्ट्रेशन वाला इशू था, तो यहाँ पे आधार प्रोविजन थी ही नहीं, क्योंकि it was really hard to identify कौन यहाँ का है कौन यहाँ का नहीं है, क्योंकि हो सकता है कोई पाकिस्तान का व्यक्ति बॉर्डर क्रॉस करके अगर इधर आ गया हो तो आप तो उसको भारतीय नागरिकता दे दोगे, तो उसके लिए आधार प्रोविजन वहां पे थी नहीं। इनका क्या कहा, इस बारे में कुछ कहा ही नहीं गया। चौथा, आधार एक्ट खुद बोल रहा था अगर आप 80 प्लस है तो आपको आधार का जरूरत नहीं, ऑप्शनल है। तो 80 प्लस वाले कि आप income tax कर रहे हो सुपर सीनियर सिटीजन बोल करके, पर इसको आधार की तो एप्लीकेबिलिटी नहीं है। इस सारी इश्यूज को टर्मोइल करने के लिए ही, इन सारे इश्यूज को खत्म करने के लिए उनने लिख दिया PAN oblique Aadhaar and not PAN and Aadhaar, क्योंकि एक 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 इशू इसके अंदर में पाइलअप होते जा रहे थे। In order to clarify all this issue, Bharat सरकार ने क्लियर कट कर दिया, भैया इसको एंड हटाओ और कर दो, पूरा विषय खत्म हो गया। समझ में आई बात? So let us check <coughs> Aadhaar, quoting Aadhaar is mandatory on all return filed after 2019. Aadhaar must be intimated or prescribed authority by 31st March 2023. ये 31st March 2023 का बाद में कौन सी डेट बनी? 30 जून 2023। आज भी आपके यहाँ ये 2023 ही लिखा है, ये नोटिफिकेशन से बढ़ाया है। क्लियर है मालिक? So every person who is eligible to obtain Aadhaar after 1st July at the time of PAN application and filing ROI. Where a person does not possess Aadhaar, enrollment ID of Aadhaar application can be given. If you fail to intimate his Aadhaar number, your PAN allotted shall deem to be inoperative. Section is not applicable in case of NR, non-citizen, person residing in Assam, Meghalaya and Jammu Kashmir. यहाँ पे एक और पॉइंट आएगा, fourth, person whose age is 80 or above. <coughs> Person whose age is 80 or above. Yes? चलिए इसका शॉर्टकट हमें सिर्फ लिखना है। Section 139 double A, Aadhaar. Aadhaar is required at the time of filing ROI or PAN. Aadhaar not required in case of NR, non-citizen, person residing in Assam, Meghalaya, Jammu and Kashmir, person 80 or above. Done है मालिक?
चलिए अब मुझे एक बात बताइए, अब कोई फर्क पड़ने वाला है इस, अ, मल्टीपल प्रोविजन से? नहीं। क्यों? क्योंकि आपको पैन या आधार दोनों में से कोई भी चलेगा। तो हम कहाँ हैं? हम रिटर्न भरने से पहले के कंप्लायंस देख रहे हैं। भैया रिटर्न भरने से पहले क्या करना पड़ता है? पैन चाहिए या तो आधार चाहिए, दोनों में से एक चीज चाहिए तो ही आपका रिटर्न जाएगा, नहीं तो आपका रिटर्न नहीं जाएगा। चलिए आइए अब हम चलते हैं <coughs> अब हम चलते हैं मोड ऑफ फाइलिंग रिटर्न के अंदर में। मोड ऑफ फाइलिंग रिटर्न के अंदर में ध्यान से सुनना, mode of filing ROI. Well, no doubt you have two mode. One आप फिजिकल दे सकते हैं, सेकंड आप ऑनलाइन दे सकते हैं ई फाइलिंग पे, ई फाइलिंग income tax पोर्टल पे। But mandatory return section 139, ROI through TRP section 139B, bulk return section 139 1A, bulk return section 139 1A, exemption from filing return section 139 1C. उल्टी शुरुआत करेंगे भाई साहब। पहला, exemption from filing return. Now understand this section is a power, can never be asked in examination. This section is a power. Whether central government can exempt class or classes of person from filing return? Answer is yes. Answer is yes. So section 139 1C just contain the power of a central government to exempt a class or classes of people through a notification that they will not file return. That's as simple as that. Yes, कि इन लोगों को exemption है। सर क्या आज किसी को exemption दिया गया है? Yes. नॉन रेसिडेंट्स जिनके कई इनकम पे ऑलरेडी टीडीएस हो जाता है उनको रिटर्न भरने की जरूरत ही नहीं पड़ती। यस, ये हम एनआर taxation में पढ़ेंगे कि क्या है, भारत सरकार ने उनको एग्जम्पशन दे दिया, बोल दिया वैसे भी टीडीएस कट हो चुका है। यस, तो जब टीडीएस ही कट हो गया वो रिटर्न भर के सेपरेटली कर क्या लेंगे, तो उनको क्या प्रोवाइड किया गया है, एग्जम्पशन प्रोवाइड किया गया है, बोला भैया इनका टीडीएस कट हो गया, नो रिटर्न फाइलिंग। तो ये एक पावर है।
यस, चेक मेरे साथ साथ page number 3। Central government has power to exempt by notification any class or classes of person from filing ROI. Game over. Can never be asked. Next, next, bulk return. Next है बेटा bulk return. Again can never be asked. सुनिए, ये एक स्कीम थी। सिचुएशन क्या होती थी सर समझिए। अभी 31 जुलाई है, we all know that there is a due date of filing return, but क्या ये वोटिंग जैसा है? क्या ये वोटिंग जैसा है कि आपको बाकायदा छुट्टी मिले रिटर्न भरने के लिए? नो। सरकार ने एक तरफ हमारे पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज तो डाल दी है that you need to file return, पर हमको छुट्टी ही नहीं मिलती रिटर्न प्लान करने के लिए। यस और नो? अब सोचिए, <clears throat> many of the people who are in offices, various jobs, they do not get any holiday to file return. At the same time monsoon है, वो बेचारा बोलता है मेरे को एक संडे मिलता है, मैं मेरी बीवी के साथ लोनावला घूमने के लिए जाऊँ, आसपास में घूमने के लिए जाऊँ या रिटर्न भरने के लिए बैठूं, जिसका मेरे को कुछ नहीं समझता। अब सिचुएशन क्या होती थी, ऐसे लोग रिटर्न भर नहीं पाते थे। income tax डिपार्टमेंट इनको नोटिस भेजता था कि आपने रिटर्न क्यों नहीं भरा। ये कहते थे कि सर मेरे ऑफिस से छुट्टी नहीं मिली, बॉस ने मेरे को एक्स्ट्रा काम दिया था, मेरे को छुट्टी नहीं मिली। income tax डिपार्टमेंट ने इनका बर्डन कम करने के लिए एक बल्क रिटर्न नाम का स्कीम लेके आया था। आज भी किताबों में पढ़ रहा है, इफेक्टिव है नहीं, पर ये आज भी किताबों में है, राइट। स्कीम कहता था, अच्छा ये स्कीम सिर्फ 16 सिटी में लॉन्च किया गया था भारत में, मतलब ऐसा भी नहीं कि ये जो स्कीम थी ये पैन इंडिया स्कीम थी। ये स्कीम सिर्फ भारत की बड़ी 16 शहरों में लॉन्च किया गया था, जिनमें से पुणे भी एक था। स्कीम उसी पे एप्लीकेबल थी on such employer who has at least 50 employ, who has at least 50 employ. चलो वापस से एक बार बताइए, is, is that particular scheme applicable to whole of India? No, it was just a pilot project, 16 शहरों में इनिशियली लॉन्च किया था। किस एम्प्लॉयर पे एप्लीकेबल था? उसी एम्प्लॉयर पे एप्लीकेबल था जिसके पास एटलीस्ट कितने एम्प्लॉय हो, बोलो जल्दी से, 50 एम्प्लॉय हो, उसी पे एप्लीकेबल था, नहीं तो इसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं था। अब स्कीम क्या कहती है? Scheme required all the employee to give their data to employer, employer will file a return on their behalf. तो once the employee has given the data to the employer, employer and his accounting department has to file the complete return, give the whole data in a backup or a CD or any other format to income tax department. Income tax department उनका एक एक्सेल शीट भी लेके जाते थे कि भैया इतने लोगों का रिटर्न का डिटेल इस सीडी में अवेलेबल है, इस पेन ड्राइव में अवेलेबल है। income tax डिपार्टमेंट ये डेटा कलेक्ट करता था, स्टैम्प मार के आपको दे देता था कि भैया रिटर्न सबमिटेड। ये स्कीम फ्लॉप हो गई। Can you tell me two good reason कि ये स्कीम क्यों फ्लॉप हुई होगी?
बिल्कुल सीधी सी बात है, मून लाइटनिंग। मून लाइटनिंग समझता है आपको क्या होता है? जो आप भी करते होंगे शायद। मून लाइटनिंग इज ऑफिस के बाहर एक्स्ट्रा काम करके पैसे जनरेट करना। Now everybody loves money, understand, everybody loves money, बराबर है। तो लोग क्या करते थे, अपने ऑफिस के बाहर जा करके पार्ट टाइम जॉब करते थे और एक्स्ट्रा मनी अर्न करते थे। एंड आई थिंक इसमें कुछ भी गलत नहीं है, यस और नो। हर आदमी को एक हॉबी तो होनी चाहिए, गांधी जी की नोट्स का कलेक्शन उसके पास होना चाहिए, एक हॉबी उसके पास जरूर होनी चाहिए। अब प्रॉब्लम क्या होता था, अगर वो अपनी अदर इनकम एम्प्लॉयर को शो कर देता था तो सीधी सी बात है वो बाद में जाता था सर प्रमोशन, वो बोलता था तेरे को काय को प्रमोशन की जरूरत है, इतना तो इनकम है तेरे पास। दूसरा, many company, many company do not allow moon lightnings. Infosys moon lightning वालों को निकाल दिया। अगर तुम काम कर रहे हो, यहां से जाने के बाद भी काम कर रहे हो, तो तुम अगले दिन एफिशिएंट रह ही नहीं सकते तुम्हारे वर्क में। तो यहां तुम एफिशिएंसी नहीं दिखा रहे हो, सैलरी ले रहे हो, वहां जाके तुम एफिशिएंट हो रहे हो, बड़े चालाक हो रहे हो, हैं। सरकार ने बोल दिया ये स्कीम इसलिए नहीं चल पाई क्योंकि कोई एम्प्लॉय अपने डिटेल्स एम्प्लॉयर को देगा ही नहीं। यस, स्कीम चली नहीं पाई, नहीं चली तब तक तो ठीक था, हमारे सिलेबस में क्यों रहने दी। लो आओ पेज नंबर 3, बल्क रिटर्न, इसे कहा जाता है option to file return through employer. The scheme is optional and provide additional mode of furnishing the return of income by a person deriving salary income. This is called as Suvidha scheme and was notified in 16 cities only. Under this scheme, eligible employer may furnish his return. Eligible employer may furnish his return in the prescribed form together with relevant document of his eligible employee who has minimum 50 employee with the income exceeding the limit and who has 10. समझ में आ रही बात? तो एम्प्लॉयर के पास अगर 10 था, 50 से ऊपर एम्प्लॉय थे, तो वो क्या करता था, अपने डिटेल्स भेज देता था। आई एम श्योर आप समझ सकते हैं कि ये भी बुक्स में तो है पर आपके काम की चीज नहीं है। तीसरा सेक्शन जो अगेन आपके काम का नहीं है वो है रिटर्न थ्रू टीआरपी। ये तो बहुत ही गजब चीज है, ये तो बहुत ही गजब चीज है। एंड आपको गुस्सा आएगा सर, कांग्रेस सरकार पे एक बार तो गुस्सा आएगा इस पर्टिकुलर प्रोविजन के लिए। मैं आपको फिर एक बार क्लैरिफाई कर दूं, ये जितने भी पॉलिटिकल पार्टी के मैं नाम ले रहा हूं, ना मैं इधर हूं ना मैं इधर हूं, मेरा वोट मेरा पर्सनल है, तो कृपया मेरे को जज मत कीजिए। मेरी जिम्मेदारी एज ए टीचर आपको बताने की कि इस सरकार में क्या हुआ। क्लियर है? वापस से सुनिए, अगर आप फिर भी मेरे से पूछेंगे सर आप किस पॉलिटिकल पार्टी को फेवर करते हैं, मैं आपको बहुत क्लियर बोल दूं, ये मेरा पर्सनल राइट है, नहीं बताना। <laughs> समझ में आ रही है बात? ये मेरा पर्सनल राइट है, नहीं बताना। चलो ध्यान से सुनो। <clears throat> हुआ ये, इट वाज अराउंड 2007-8। आपके मन में बहुत बार ये भी आता होगा ना, ये आदमी इतना पीछे जाता कहाँ से है और डिटेल लाता कहाँ से है। मैंने आपको इसका राज ऑलरेडी बता चुका हूँ। वो जो इतनी सारी बुक्स है ना, वो तुम्हारे लिए मैंने पढ़ ली और आज तुमको सीधा क्रक्स बता रहा हूँ कि ये इस टाइम पे हुआ था, इस टाइमलाइन पे हुआ था और ये ऐसा हुआ था, इसलिए आज ये प्रोविजन ऐसी है। तो सुनो, 2008 में जो लोग थे ये बड़े परेशान हो गए थे, ठीक है। थोड़ा सा तुम्हारे मान सम्मान को ठेस पहुंचाने वाला हूँ, सुनना। लोग कहते थे कि ये जो C S C S C A में लोग होते हैं ना, ये जो लोग होते हैं ना, ये बड़ा लूटते हैं, एकदम लुटेरे किस्म के लोग हैं ये लोग, लुटेरे लोग हैं सर, लुटेरे, करते कुछ नहीं है। एक बार रिसेंटली पार्लियामेंट में एक मिनिस्टर ने भी कहा था कि आखिर इन सीए को करना ही क्या होता है, आखिर इन सीए करना ही क्या होता है, डेटा लो, डेटा डाल दो, काम खत्म। मिनिस्टर जी बहुत हो, बहुत दिन हो गए आप सीए के साथ बैठे नहीं है लगता, कभी बैठ जाएंगे ना आपको समझ जाएगा कि उसने अगर मुंह खोल दिया ना <laughs> तो बहुतों की लुटिया डूब जाएगी। यस, मैं एक बात बताता हूँ सर, एक लड़की थी दीवानी सी, मतलब हम लोग थोड़ा सा मिल रहे थे और वो हमारे प्रोफेशन की नहीं थी, ठीक है, थोड़े से राज बताने जा रहा हूँ, जरा ध्यान से सुनना। तो वो अपने प्रोफेशन की नहीं थी, वो एमबीए थी, हम सीए ठहरे, वो एमबीए ठहरी, तो हम मिले। तो <clears throat> अब है क्या पता है क्या, एमबीए वाली जो दीदी थी, नहीं मतलब जो प्यारी सी बंदी थी, वो बात करे जाए बात करे जाए, और अपने पास कोई कॉमन टॉपिक ही नहीं होता साला। ये कोर्स ऐसा कोर्स है कि अपने पास कोई कॉमन टॉपिक ही नहीं होता कि अपन बात क्या कर ले। कभी आपने ऑब्जर्व किया है आज आप किस तरीके के लोग बन गए? आजकल आप जब शादी में जाते हैं ना, तो जो आंटी टाइप की लेडी होती है ना, वो क्या करती है मालूम आपको? हे कैसा है तू? हाँ बस बस बढ़िया, और क्या चल रहा है? बस बढ़िया। नहीं तेरे को पता है वो, वो, वो उस चाचा की बुआ की बेटी ने ऐसा ऐसा हुआ, उसके साथ ऐसा हुआ। इनर यू, मैं क्या करने का है मेरे लाइफ के अंदर में, मेरे से एफ आर, एफ आर अकाउंट से मेरे को अब ये लगता ही नहीं, ए एफ एम मेरे से टैली नहीं हो रहे जीवन के अंदर में, लॉ पूछो ही मत, ऑडिट मेरे को पढ़ने की इच्छा नहीं होती, बॉस मेरे को छोड़ नहीं रहा, मेरे को क्या करने का है, किसने क्या किया क्या नहीं किया। होता है आपके लाइफ में। वो लड़की मेरे को बोलती है और वो बोले जा रही बोले जा रही बोले जा रही, हम लोग कैफे में थे, वो बोले जा रही और मैं ईमानदारी से ना, मेरे बिल्कुल ध्यान नहीं था, मेरा ध्यान कहीं और था, नहीं जो आप सोच रहे हैं वहां नहीं था, पर मेरा ध्यान वहां था ही नहीं कि वो क्या बोल रही है। तो थोड़ी देर बाद ना उसने हिचकिचा के मेरे से कहा, मैम तुम सीए जो होते हो ये इतने अकड़ू क्यों होते हो, तुम लोग इतना बात नहीं करते, कुछ नहीं करते, तुम लोग इतने अकड़ू क्यों होते हो? आपके हिसाब से आपको ये बोला जाता तो आप क्या जवाब देते? तुम लोग इतने अकड़ू क्यों होते हो, मतलब तुमको इतना एटीट्यूड क्यों है? This was her literal word है, तुम्हें इतना एटीट्यूड क्यों है? आप क्या जवाब देते?
बराबर है, हम जो बोलेंगे उसको समझ में ही नहीं आने वाला, करेक्ट है, उसको बोल भी नहीं सकते साले तेरी डेबिट की क्रेडिट। <laughs> मैंने उसको एक जवाब दिया, मैंने बोला ना यार, सीएज और डॉक्टर्स जो होते हैं ना, सीएज और प्रोफेशनल्स जो होते हैं स्पेसिफिकली, ये चुप रहे यही अच्छा है, क्योंकि अगर इनने बोलना चालू कर दिया ना तो बहुतों के घर बर्बाद हो जाएंगे। <laughs> मैंने उसको ये जवाब दिया। तो जो मिनिस्टर साहब थे, मिनिस्टर साहब और जो ये लोग थे कांग्रेस सरकार की तरफ गए, उन्होंने कहा कि ये जो C S C S C M लोग होते हैं, जो प्रोफेशनल होते हैं, ये बहुत लूटते हैं, हमारे लिए कोई ऐसी चीज़ निकाले कि हम रिटर्न भर दें और पैसे भी ज़्यादा न लगे। यस, सरकार का एम्प्लॉयमेंट। तो एक आदमी ने एक पूरी स्कीम लेके गई भारत सरकार के पास। उन्होंने कहा कि भैया देखिए, आप रिटर्न भरने के लिए एक सेपरेट प्रोफेशन निकालिए, रिटर्न भरने वाले प्रोफेशनल निकालिए, और इससे आप एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट कर पाएंगे देश के अंदर में, और लोगों का सस्ते में काम भी हो जाएगा, ये लुटेरे लोग लूटेंगे नहीं। मैं एक दो मिनट के लिए जवाब देना चाहता हूं, हाँ हम लूटते हैं और लूटेंगे, जो बनता है कर लो। अटेम्प्ट का दर्द जो होता है ना, ये हमने झेला है। दुनिया भर के बोरिंग जो सब्जेक्ट्स थे ना के अंदर में, ये जो सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं, ये हमने झेला है। सालों दिवाली हमने खोई है, हमारे बर्थडे, हमारे गर्लफ्रेंड के बर्थडे, बॉयफ्रेंड के बर्थडे, घर वालों के बर्थडे, ये सब हमने खोए हैं। हम जानते हैं एक पतली सी बॉडी को मोटा कैसे बनाया जाता है बैठ बैठ के। समझ में आ रही है बात? डार्क सर्कल ना लोगों के पास होते हैं, हम तो लेके घूमते हैं, और इसके बाद तुम हमें बोलते हो। और एक मिनट, इतने से काफी नहीं होता, इसके बाद अटेम्प्ट हम लोगों ने झेला है, Exam का प्रेशर हम लोगों ने झेला है, सारे सब्जेक्ट पास होने के बावजूद भी एग्रीगेट में फेल होकर के हम लोग फेल हुए हैं, फिर से सारे सब्जेक्ट पढ़े, और इसके बाद तुम कहते हो कि अगर हम लूटते तो हाँ हम लूटते हैं, हमको लूटना है और लूटेंगे। समझ में आ रही बात? साले हम 23 के होते नहीं, हमारे को अलग प्रेशर सताने लगता है, हमारे दोस्त कमाने लगते हैं, हम अटेम्प्ट में फाइनल में बैठे हुए हैं, हैं? दोस्तों की शादी हो रही है बे सालो, दोस्तों की शादी हो रही है, हमारे घर वाले हमको रिश्ता भेजते हैं, हमारा इशू पता है क्या है? एफ आर में A S twelve, Ind A S twelve समझ ही नहीं रहा है, ये हमारा इशू है। तुम बोलते हो कुंडली मैच नहीं कर रही, अबे हमारा बैलेंस शीट मैच नहीं करता, क्या कुंडली मैच करोगे तुम हमारे से? लाइफ में ना हमारे साथ प्रॉब्लम नहीं है, हमारी लाइफ ही प्रॉब्लम में है। तुम्हारे साथ भी ऐसा है? तो अगर कोई तुमसे कहे कि तुम लूटते हो और तुम में एटीट्यूड है, कहना है इतनी घसा के ये एटीट्यूड आया है और अभी जाएगा नहीं, ये बात समझ के रखना। और मैं तुमको बताऊं एक बात, तुम्हें किसी को ना फेस ऑफ करने से डरना नहीं चाहिए। रीजन बड़ा सिंपल है, अगर तुम में अटेम्प्ट भी लगा है, मेरे को भी लगा है, मैं तुमसे हमेशा एक बात कहूंगा, तुम्हें बिल्कुल नहीं डरना चाहिए किसी को फेस ऑफ करने से। रीजन ये है कि तुमने कुछ गलत नहीं किया है। हाँ Exam दी, Exam में फेल हुए, पर मैं सभी से एक बात पूछना चाहूंगा, क्या राम भगवान भी रावण को पहले बाण में मार पाए थे क्या? आंसर वाज नो। क्या कृष्ण जी ने भी एक ही बार में महाभारत खत्म कर दी क्या? Answer is no. अबे अटेम्प्ट तो उनको भी लगे, बस यही एक बात थी ना, अटेम्प्ट वर्ड तब इजाद नहीं हुआ था।
अटेम्प्ट सबको लगते हैं यार, तो इट्स ओके, तुमको किसी से डरने की जरूरत नहीं है। <coughs> कांग्रेस सरकार ने एक प्रोविजन निकाली, टीआरपी, tax रिटर्न प्रोफेशनल्स। नाम क्या दिया गया इसको? Tax return professionals. पूरा प्रोविजन बाजू रखो, मैं तुम्हें पहले ये बता दूँ हु कैन बी टीआरपी। ये प्रोविजन देख करके आपको कसम है अपनी एक्स की, हंसेंगे नहीं आप। पहला, who can be TRP? Any graduate, any graduate can be TRP. मतलब बीएससी वाला कैन आल्सो बिकेम टीआरपी, बीबीए वाला कैन आल्सो बिकेम टीआरपी। भाई साहब, यहाँ बीकॉम वाले को सी, यू नो, बीकॉम वाले को फाइनल में tax आता है, वो भी एक असेसमेंट ईयर पीछे चल रहा होता है। समझ में आ रही है बात? तुम बीएससी वाले को बोल रहे हो कि तुम आकर के क्या करो, रिटर्न भर दो, गजब, एक नंबर। दूसरा, who has cleared, who has cleared intermediate exam of CA, CS, CMA, who has cleared intermediate exam, मतलब फाइनल वाला बच्चा। एक मिनट, फाइनल वाला बच्चा टीआरपी बनना चाहेगा? ये लाइन आपने पढ़ ली, who has cleared intermediate exam मतलब फाइनल वाला बच्चा। अब ऊपर आके पढ़ो, who can't be TRP, chartered accountant. तुमको हमारा रॉ मटेरियल चाहिए पर तुमको हमारा फिनिश प्रोडक्ट नहीं चाहिए। तुम इंटरमीडिएट क्लियर वाले को टीआरपी बनाना चाहते हो पर जो सीए बन चुका है तुम उसको टीआरपी नहीं बनाना चाहते। I like you but as a friend. कोई सेंस है इस प्रोविजन का? अच्छा, सिर्फ सीए लिखा वहाँ पे, सीएस नहीं लिखा, सीएमए नहीं लिखा। गजब लॉ बनाया भाई साहब। सीए नहीं कर सकता, <coughs> लीगल प्रैक्टिशनर नहीं कर सकता। अगर आप ध्यान देंगे तो जो छोटे गाँव होते हैं ना, जहाँ पे सीएस बहुत सारे नहीं है, जहाँ पे सीएस बहुत सारे नहीं है, वहाँ एडवोकेट्स ही रिटर्न भरते थे। इसीलिए लीगल प्रैक्टिशनर वालों को भी इससे दूर कर दिया, भैया लीगल प्रैक्टिशनर और सीए दोनों नहीं टीआरपी बन पाएँगे। तीसरा, एनी अदर पर्सन, क्लास और classes of person so specified, class और क्लासेस ऑफ पर्सन जो स्पेसिफाइड है वो भी टीआरपी नहीं बन पाएगा। Yes, otherwise eligible individual can become TRP. क्या आप जानते हैं it was such a waste of money. TRP <coughs> क्या आप जानते हैं? देखिए, income tax की वेबसाइट पे आज भी आप पिन कोड डाल करके, एरिया कोड डाल के ढूंढ सकते हैं आपके एरिया में टीआरपी कौन है। जो टीआरपी है इसको बैठने की जगह income tax डिपार्टमेंट में दी गई। अब सोच के देखिए, कोई व्यक्ति income tax डिपार्टमेंट वाले को ही अपनी सारी डिटेल बताएगा क्या?
Again a flop scheme, again a flop scheme. इसीलिए एग्जाम, एग्जामिनर ने इसको पूछना भी बंद कर दिया, इस सवाल को दिमाग भी लगाना बंद कर दिया। अच्छा, such a waste of money. TRP CPC करके एक वेबसाइट थी, अब दिख क्यों नहीं रही आई डोंट नो। टीआरपी के लिए ऑल टुगेदर income tax ने एक सेपरेट वेबसाइट बनाई थी, TRP locator and TRP related details. Yes, ये देखो लॉग इन एज टीआरपी, एक पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर दिया है इनको वेबसाइट के ऊपर। चलने वाला कोई स्कीम है नहीं, फालतू का टाइम पास। आपके लिए काम की चीज, कौन सा रिटर्न टीआरपी नहीं भर सकता, इस पे सवाल आता है। आपको जो सवाल आता है वो इस पे आता है, कौन सा रिटर्न टीआरपी नहीं भर सकता। Point number 1, a person covered in tax audit. अगर कोई आप tax ऑडिट के अंदर में कवर्ड है तो टीआरपी आपका रिटर्न नहीं भर सकता। ओ क्यों? हाँ, बीकॉम में नहीं आता ना tax audit. Revise return if original return is not filed by TRP. Revise return नहीं भर पाएगा अगर ओरिजिनल रिटर्न आपने नहीं भरा तो। ओ समझ नहीं आएगा क्या किया हमने। Poor. Non resident in India, non resident का रिटर्न टीआरपी नहीं भर पाएगा। ओ या, या, ये ऐसे याद आया, बीकॉम में तो एनआर taxation होता ही नहीं ना। क्या मतलब यार, कोई सेंस है इस प्रोविजन का? तुमने डाल करके रखा है प्रोविजन को। ऑनेस्टली मैं एक्सपेक्ट कर रहा था न्यू सिलेबस में ये सब बाहर कर देंगे, पर जब एक्ट ही बाहर नहीं कर रहा, सिलेबस क्या बाहर करेगा? इस पे सवाल आता है आपको। जैसे कि इधर देखो, आपको पीछे मैंने क्वेश्चंस भी दिए हैं। <clears throat> नवंबर 2009 का एक मॉडिफाइड क्वेश्चन है, it is based on return through TRP. तुरंत सॉल्व कर लीजिए, जवाब भी बता दीजिए। ये क्वेश्चन नवंबर 2009 में आया हुआ है, ये क्वेश्चन मॉड्यूल में भी है। क्वेश्चन रीड कीजिए। Question number 3, X is an individual has got his books of accounts audited. His total income is two lakh sixty thousand. He desired to know if he can furnish his return through a TRP. Can he file the return through TRP? Answer is no. Section 139B. तो क्वेश्चन जो आता है वो इस पे आता है। समझ में आई बात? चलो थोड़ा सा टीआरपी लिखेंगे और फिर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Section 139B ROI through TRP.
Individual can be TRP, but following individuals can't be TRP. बोलो, CA, legal practitioner and other specified person. Following return can't be filed by TRP. बोलो, if a person is covered in tax audit, NR, NR's return, revised return if original return is not filed by TRP. <coughs> Question number 3, page number 3.9. As per section 139B, following return cannot be filed by TRP. बताओ A B C. बोलो भाई। पहला, return of a person covered in tax audit if the person is non-resident, <coughs> revise return,
The original return was not filed.
revise return if original return is not filed by TRP. Hence, Hence X cannot file his return through TRP. Done है जी? Let's have a quick break. See you after the break.
सच लग रही है। अरे आर्टिकलशिप करता है।
हाँ जी, क्या बोल रही राखी, वापस बोल। हाँ हमारी राखी है, वो कह रही है सर आपने ना मेरे को, हम लोग को फील दे दिया कि हमको कुछ आता नहीं है फाइनल के अंदर में, आर्टिकलशिप करने के बावजूद भी।
पहले से आर्टिकल
बट मुझे एक बात बताइए, डोंट यू थिंक ये तो अच्छी बात है ना that you are getting something which you have not able to learn it practically. यहाँ से कॉन्सेप्ट क्लैरिटी मिल रही है, यही तो शायद हमारा ऑब्जेक्टिव भी है ना, ऐसा नो। और अभी तो बेटा तुम रुको, तुमको मैं लिटरल कहाँ घुमाऊँगा पता है? तुमको लिटरल घुमाऊँगा मैं टीडीएस के अंदर में। नहीं तुम्हारे चार चैप्टर जोड़ करके एक जगह पे लेके आ गया ना मैं, तब तुमको मजा आएगा कि तुम वो ऐसा सर पकड़ लेंगे कि माँ कसम इतना भी कुछ होता है इसमें। <clears throat> रुको आन दो, मैं आपको सिर्फ एक ही बात बोलता, भरोसा करके चलो ऐसा लंबे तक के, और फिर देखो मजे। मतलब उस पर्टिकुलर पॉइंट पे मैं तुमको मस्त गारंटी दे सकता कि तुमसे ज्यादा एटलीस्ट किसी को नहीं पता होगा practically on books and all. तो वो हो गई। चलिए आते हैं कंसेप्ट पे आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब मोड ऑफ रिटर्न फाइलिंग्स अलग-अलग थे, या तो आप टीआरपी के थ्रू भर लो, या तो आप बल्क रिटर्न के थ्रू भर लो, या तो आप, you know, आपको एग्जम्पशन मिला हुआ हो, या फिर आप मैंडेटरी रिटर्न फाइलिंग के क्लॉज में आ रहे हैं। एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट सेक्शन 139 मैंडेटरी रिटर्न। जब तक आप इंटर में थे, यस, मुझे ऐसा लगता है शायद पूरा एक घंटा इसके आगे का इसी पे जाएगा, मे भी ज़्यादा कम नहीं, ध्यान से सुनना। जब तक आप इंटर में थे ना, तब तक के आपके रिटर्न फाइलिंग के जो क्लॉजेस थे वो 5 से 6 ही थे, बराबर है। मतलब किस किस को थे मैं याद दिलाता हूँ, पहले रिफ्रेश करवाता हूँ इंटर का। म-, जिसकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है उसको रिटर्न भरने की जरूरत है, ठीक है। दूसरा क्राइटेरिया था वो a person who is R O R having asset और साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया, ये हमेशा से था ही, राइट। तीसरा क्राइटेरिया जो आप लोगों को था <coughs> any other person if income exceed basic exemption limit. चौथा क्राइटेरिया था कंपनी और फर्म को मैंडेटरी रिटर्न भरना ही भरना है। याद आ रहा है आप लोगों को? यही सिर्फ आप लोग के क्राइटेरिया थे। इन 3 सालों में ना बहुत कुछ बदला, वक्त बदला, समय बदला, तुम बदले, हम बदले, और अब ये इतने लोगों को रिटर्न मैंडेटरीली भरना है। And the worst part is ये सब याद रखना है, बराबर है। आप पेज नंबर 1 पे देखिए, मैंडेटरी टू फाइल रिटर्न, इतने लोगों को अब रिटर्न मैंडेटरीली फाइल करना ही करना है। <coughs> और ये दुख खत्म का ही नहीं होता बे। सर रिटर्न फाइलिंग रिक्वायरमेंट सरकार ने इतनी ज्यादा बढ़ा दी है कि पहले 6-7 पॉइंट पढ़ के ही आपको लग जाएगा कि इसमें से शायद ही कोई बचा जिसको सरकार ने ठगा नहीं। <laughs> मतलब ये ना, ये आपको क्लियर कट लगेगा। चलो चेक करते हैं किस किस को रिटर्न फाइलिंग करना है मैंडेटरीली। अंडरस्टैंड, इससे ज्यादा ना आपके सिलेबस में जरूरत थी ये बताने की कि किसको ऑनलाइन फाइलिंग मैंडेटरी है किसको नहीं, क्योंकि आज भी सबको ऑनलाइन फाइलिंग मैंडेटरी नहीं है। ये आप करते हैं ऑनलाइन फाइलिंग मैंडेटरी, पर ये जरूरी नहीं है हर एक के केस में। पॉइंट नंबर 2, किस किस को रिटर्न भरना जरूरी है। सेक्शन 139 आपसे कहता है कि रिटर्न किन किन को भरना जरूरी है, जिसमें पहला क्राइटेरिया आता है कंपनी एंड फर्म। बोलो क्या? Company and firm are required to submit their return of income. ठीक है, मेरा एक सवाल है, foreign company need to file return? हाँ या ना, जल्दी जल्दी बोलते जाओ please. Yes, a company in liquidation, Reliance communication, बताइए need to file return? Yes. अगर ये कंपनी है तो इसको रिटर्न भरना है। Yes, government company, One person company, private company, OPC, non profit organisation, that is NPO company, yes. Producer company, company है, रिटर्न भरना है। अगर उसका एग्जिस्टेंस खत्म नहीं हुआ मतलब रिटर्न भरना है। दूसरा firm, do firm includes LLP? Yes. So LLP also required to file return? Yes. एक और सवाल, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट, फर्म और पार्टनर का रिटर्न एक ही दिन पे जाता है क्या?
जरूरी नहीं।
जा सकता है लेकिन नहीं डालते। क्या फर्म और पार्टनर का रिटर्न एक ही दिन होता है, हाँ या ना? 99% यस। पूछो क्यों? 1% में इसलिए छोड़ा क्योंकि लिखा नहीं है स्पेसिफिकली, बट जब तक फर्म का प्रॉफिट नहीं हो सकता, remuneration to be paid to partner कैसे डिटरमाइन होगा? और remuneration paid to partner determine नहीं होगा तो कैसे आप इंडिविजुअल पार्टनर की इनकम निकाल सकते हो? बट अगर आपसे ये कोई सवाल पूछे कि तो बत-, आपका जवाब होना चाहिए यस। आपको 1% भी डिलेमा में नहीं होना चाहिए, क्योंकि फर्म का जब तक के प्रॉफिट बुक नहीं होगा तब तक के इंडिविजुअल पार्टनर का प्रॉफिट बुक हो ही नहीं सकता। समझ में आ रही बात? तो company and firm need to file return, profit हो लॉस हो कुछ भी हो आपको रिटर्न भरना है। Yes. Second, a person other than individual HUF, AOP, BOI, AJP if required to submit if the income exceed basic exemption limit. So अगर income basic exemption limit से ऊपर जा रही है, बोले जल्दी से, अगर income क्या आ रही है basic exemption limit से ऊपर जा रही है, you need to file return of income. वहां वर्ड लिखा है other than individuals. Yes. In short ये कहने जा रहे हैं, ये कहने जा रहे हैं किसकी बात? ट्रस्ट की बात, कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात। वहां पे अदर देन क्या लिखा है? Individual, HUF, AOP, BOI, AJP. बचता कौन? ट्रस्ट, कोऑपरेटिव सोसाइटी। इनको अपना रिटर्न भरना है अगर इनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है। काम खत्म। वेट ए मोमेंट, इंडिविजुअल के लिए तो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट क्लियर है, 2.5 लाख, 3 लाख, 5 lakh, everybody. Yes. What about cooperative? इनके लिए बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का मतलब क्या है? 2,50,000, द मिनिमम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट। समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रोविजन ऐड हुई थी 2014 से। 2014 में बाबा रामदेव बहुत जोर से चिल्ला रहे थे कि फॉरेन में भारतीयों का पैसा पड़ा है, इसे वापस लाओ, इसे वापस लाओ। लेकिन एक प्रॉब्लम था income tax डिपार्टमेंट के पास, कभी भी उससे पहले 2014 से पहले कितने भारतीयों का पैसा फॉरेन में रखा है, कितने भारतीयों का पैसा एसेट्स वहां पे है, इसका कोई डिक्लेरेशन ही नहीं था। तब जाकर के भारत सरकार ने income tax की प्रोविजन में पहले एक प्रोविजन इंसर्ट करी, कहा if assessee is a R O R, if assessee is a ROR, resident and ordinary resident, yes, having assets or signing authority outside India, दो अलग-अलग वर्ड है, having asset outside India, having signing authority outside India. Come on, एक बार मेरे साथ बोलो, if a assessee is ROR, बोलो जल्दी से, if a assessee is ROR, having assets or signing authority outside India, Asset और signing authority. Stop. What do you mean by assets? The general meaning of assets, but also include financial assets. जिसका मतलब बताइए, अगर विजय के फॉरेन म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट्स है, do I need to file return? Answer is yes, because asset include financial assets, right? Vijay का दुबई में पाम जुमेरा में क्या है, you know, एक बंगलो है, क्या उसको रिटर्न भरना है? Answer is yes. Having asset और साइनिंग अथॉरिटी। साइनिंग अथॉरिटी मतलब मान लीजिए सिंगापुर में विजय ने एक कंपनी ओपन करी, उसमें विजय का signing authority, he is a partner there, I need to file return, भले मेरी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर इंडिया में है या नहीं है, बराबर है। मान लीजिए स्विस बैंक में मेरा अकाउंट है, do I have a signing authority outside India? Yes, मेरे को रिटर्न भरना है। मेरे को क्या करना है? रिटर्न भरना है। So a resident person other than ordinarily resident, yes, <coughs> who is a beneficiary or beneficial owner of any asset including financial interest or has signing authority in any account located outside India. Yes. Next. इसके अलावा आप किसको रिटर्न भरना है? Individual, HUF, AOP, BOI, AJP needs to file return if income before, before without claiming the deduction under section 10A, 10B, 10BA, 80C to 80U, chapter 6A <clears throat> and 54 series exceeds basic exemption limit. सीधे शब्दों में कह देते ना, ग्रॉस टोटल इनकम। अगर आपकी gross total income basic exemption limit से ऊपर है, लेकिन सिर्फ ग्रॉस टोटल इनकम कह के भी वो राइट नहीं होते, क्योंकि एग्जम्पशन अंडर 54 के भी पहले का वर्ड यूज कर रहे हैं। तो मैं क्राइटेरिया बताते जा रहा हूं, आप इस प्रोविजन को डिकोड करें, ठीक है? लिखना कुछ नहीं, सिर्फ समझना है, डिकोड करना है। तो सपोज करो विजय इंडिविजुअल है, बराबर है, इसका कैपिटल गेन था 54 लाख रुपीस, बराबर, इसने एग्जम्पशन ले लिया <clears throat> अंडर सेक्शन 54, 50 लाख रुपीस का, टोटल इनकम बच गया 4 lakh rupees. Do I need to file ROI? Obviously yes, because income exceed basic exemption limit. वैसे भी भरना पड़ता। चलिए मैं थोड़ा सा क्राइटेरिया चेंज कर देता हूं। 54 लाख 53 लाख का एग्जम्पशन, बचे 1 lakh. Do I need to file return? Yes और no? Answer is yes. Before exemption आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है। समझ आ रही है बात? Capital gain was 54 lakh, exemption is under section 54 EE. हाल फिलहाल में आपको ये ध्यान नहीं रखना इन सेक्शंस में क्या था, भूल जाओ, सिर्फ सेक्शन याद रखो। हम्म, 53 लैक्स बचे 1 लाख, बताइए रिटर्न भरने की जरूरत है?
Answer is no. एक बहुत सिंपल सा पॉइंट मिसिंग है, आई डोंट नो क्यों, मेमोरेंडम में भी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं। <clears throat> उन्होंने 54 की सीरीज के सारे सेक्शन लिखे, 54 ई ई छोड़ दिया। ये एग्जामिनर यहां घुमा सकता है। उनने सारी सीक्वेंस लिखी, 54 ई ई ही सिर्फ छोड़ दिया। 54 कैपिटल गेन के एग्जम्पशंस की सीरीज है, सारी सीरीज लिखी, सिर्फ 54 ई ई छोड़ दिया। सो, सो इस केस में हम बिफोर 54 ई ई नहीं देखेंगे, आफ्टर 54 ई ई देखेंगे, बराबर है। चलिए बताइए, मान लीजिए मेरा ग्रॉस टोटल इनकम 6 लाख रुपए था, चैप्टर 6 से 5 लाख रुपीज है, बचा 1 lakh total income. Do I need to file return? Yes, before chapter 6 से। समझ आ रही है बात? बिफोर चैप्टर 6 से। So individual HUF, AOP, BOI, AJP need to submit his return of income if income without claiming the deduction and exemption exceed basic exemption limit. Clear है? नेक्स्ट, सेवेंथ प्रोविजो ऐड किया था। आपको पता है, आपने सिर्फ यहां तक के इंटर में पढ़ा है, ये सब इंटर के बाद आपके एडिशन है। तो जितना है अब, अब सब नया है आपके लिए, तो एक एक पॉइंट को बड़े आराम से सुनेंगे। Point number 1, any person other than company और firm, any person other than company और firm, if he has deposited in aggregate amount exceeding 1 crore in one or more current account in a bank or cooperative in a year. फिर एक बार पढ़ लिया आपने अच्छे से, एक बार पढ़ लो, आपसे कुछ सवाल पूछने जा रहा हूं मैं, डिकोडिंग्स चाहिए हमें को। Done? Are they talking about cash deposit? पढ़ना पड़ गया वापस। Hello, they are talking about deposits, which means, बताइए, विजय के बैंक अकाउंट में एंट्री आई एनईएफटी के थ्रू 1 करोड़ रुपए की, बताइए, do Vijay need to file return? Vijay की इनकम कुछ भी हो इररिलेवेंट, डिपॉजिट वर्ड लिखा है वहां पे। तो ये जो डिपॉजिट वर्ड लिखा है ना, ये डिपॉजिट वर्ड बड़ा खतरनाक है यहाँ पे, क्योंकि एक बार इंस्टीट्यूट ऑलरेडी इस वर्ड पे घुमा चुका है तुम लोगों को। समझ में आ रही है बात? तो ये जो डिपॉजिट वर्ड लिखा है ये कैश ऑब्लिक अदर मोड सब कवर है। हाँ, तो अगर चेक के थ्रू भी डिपॉजिट हो रहा है, अगर ये एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस कैसा भी डिपॉजिट हो रहा है, ये सब इसमें कवर हो गया। बस डिपॉजिट 1 करोड़ के ऊपर होना चाहिए। कहां? Stop, that to current account, saving account की बात नहीं कर रहे, दैट टू करंट अकाउंट। समझ में आ रही है बात? तो करंट अकाउंट में आपका डिपॉजिट 1 करोड़ के ऊपर अगर है तो आपको रिटर्न भरना है। यहां हम आपके प्रॉफिट की बात नहीं कर रहे, रिटर्न भरो। आप निल रिटर्न भर दो, कोई तकलीफ नहीं है, आपकी इनकम कम है तो पर रिटर्न भरो। यस। दूसरा, has deposited an amount or aggregate amount exceeding 1 crore in one or more current account. एक सवाल है मेरा, see I have a current account in ICICI, I have a current account in HDFC, 50 lakh 50 lakh, do I need to file return? कौन लिखा है वहां पे? तो इन अ बैंक लिखा है ना, aggregate in a bank. Read करोगे तो पूरा रीड करोगे ना, एग्रीगेट वर्ड अलग रीड करोगे, इन अ बैंक अलग रीड करोगे। मस्त, एक नंबर। अरे मेरे फाइनल के शेयर, हाँ क्या? अब एचडीएफसी में 50 पेटी डाला, ठीक है, मेरे क्लाइंट ने, और 50 पेटी आईसीआईसीआई में डाला। Do we need to file return? हाँ या ना? Answer should be yes, but there is no clarity, there is no clarity. Answer should be yes, but उनने क्या कर दिया, उन्होंने लिख दिया इन अ बैंक, जिससे ये पॉइंट क्वेश्चनेबल बन गया। बराबर है? उन्होंने वर्ड क्या लिख दिया, इन अ बैंक। पहले वर्ड लिखा aggregate, but in a bank. It may be possible ना, it may be possible that Vijay have 2 current accounts in HDFC only, तब वो एग्रीगेट इन अ बैंक का लॉजिक है। समझ रहे हो क्या? अलग अलग बैंक है तो लॉजिकली मैंने इस प्रोविजन को कंप्लाई करना ही नहीं चाहिए। बट जो ऑफिस में प्रैक्टिस होता है वो ये है कि अगर अलग अलग भी किया है, 1 करोड़ के ऊपर रिटर्न भरवा दे, बाद में क्वेश्चन नहीं चाहिए। एज अ प्रोफेशनल अगर हमारे पास चॉइस होती है ना कंप्लायंस करना और नहीं करना, ऑलवेज do. आप अपने ऑफिस में भी देख लीजिए, जहां क्वेश्चन आता है टीडीएस करना है और नहीं करना है, हम क्या बोलते हैं, एक काम कर, और कुछ हो ना हो 194 सी में तो डिडक्ट कर दे, बाद में देखेंगे। We do this in office, क्योंकि हम प्रोफेशनल क्या करते हैं पता है, हम कंप्लायंस करना बेहतर समझते हैं रादर देन पेनल्टी लेना।
समझ रहे हो बात? हम कंप्लायंस करना कभी भी बेहतर समझते हैं रादर देन पेनल्टी लेना, कोई तकलीफ नहीं है। और हमारा प्रोफेशन थोड़ा सा अजीब है, हमारा और डॉक्टर का प्रोफेशन थोड़ा सा अजीब है। गलती हम करते हैं, मरता क्लाइंट है, तो उसको बचाना हमको ही पड़ता है। बात समझ रहे हो? हमारा प्रोफेशन थोड़ा सा अजीब है भाई, गलती, गलती हम करते हैं, मरता क्लाइंट है, तो उसको मरने से भी हमको ही बचाना है और उसको जीने नहीं देना, ये हमारी प्रायोरिटी है। <laughs> चला दूसरा, दूसरा पढ़ो, चलो मेरे साथ पढ़ना। Has incurred an expenditure of amount और aggregate amount exceeding 2 lakh for himself और any other person for travel to a foreign country. ठीक है, फिर एक बार पढ़ लो, <coughs> डिकोड करेंगे। पढ़ लिया? <coughs> वो अदर पर्सन मेरा रिलेटिव होना चाहिए क्या? क्लियर है? मतलब मैंने अगर किसी के भी ट्रैवल एक्सपेंडिचर पे खर्चा किया, तो मान लीजिए आप आए ए I R one, मैंने आपको भेजा भैया दुबई एकत्वम की तरफ से कि भैया आप ए I R one आया, आपने मेहनत की है, मैं आपको भेज रहा हूं दुबई, कोई नई बात नहीं है, हम इसके पहले भी कर चुके हैं। यस, हम आपको भेजे दुबई, तीन दुबई नहीं जाना तो दूसरी जगह जहां आपको जाने की इच्छा है वहां पे भी जा पाओगे, ऐसा कोई तकलीफ नहीं है। पर्सनली आके मेरे को बोल देना सर आप you know waste में नहीं ईस्ट में भेजो, <laughs> मैं उतना सपोर्ट करेगा तेरे को, ठीक है, दिल से करेगा। तू बोलेगा सर आप भी चलो मैं भी चल लेगा। यस और नो? भूटान जाने के लिए क्या इतना सोचना है? हाँ, थोड़ा हल्का सा और नीचे क्या, हम म्यांमार चल लेंगे अपने को क्या है, थोड़ा बाजू बाजू लेफ्ट है ना, और लेफ्ट थोड़ा सा, यस थोड़ा सा और लेफ्ट, बरोबर। तो मान लीजिए मैंने आपको भेजा, हमने एक्सपेंडिचर किया टोटल कॉस्ट फ्लाइट की टिकट का आया 50,000, टोटल ट्रैवल का आया 2.5 lakh. Do we need to file return? Please पढ़ लो। फ्लाइट की टिकट आई 50,000 फॉर ट्रैवल, ठीक है, और टोटल कॉस्ट रहने का एटसेट्रा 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 तुम्हारे वहां पे जितने भी खर्चे हैं वो आया 2.5 लाख इन टोटो। बताओ रिटर्न भरना है नहीं भरना है? नहीं भरना? यस और नो? की भरना है? नहीं भरना है? गुड। ये जो आप बोल रहे हैं ना नहीं भरना है क्योंकि वहां पे ट्रैवल लिखा है, ये 1999 में था प्रोविजन, वहां पे वर्ड लिखे थे फॉर के जगह ऑफ ट्रैवल। ऑफ ट्रैवल का मतलब होता है सिर्फ ट्रैवल पे खर्चा। इस पे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था और इसलिए इस लॉ को वापस से अमेंड करके 2022 में लगाया, ऑफ के जगह लिखा फॉर। अब इसका इंटरप्रिटेशन ये है कि आप सिर्फ ट्रैवल का कॉस्ट नहीं देखेंगे, आप ओवरऑल कॉस्ट देखेंगे।
इंटरप्रिटेशन समझ में आया, हाँ या ना? सो अब अगर फॉर ट्रैवल, ऑफ ट्रैवल नहीं, फॉर ट्रैवल अगर 2 लाख से ऊपर है तो आपको क्या करना है, रिटर्न भरना है। यस, एक मिनट, <coughs> एक ही ट्रिप या एक से ज्यादा ट्रिप भी कवर है? एक ही फॉरेन ट्रिप या एक से ज्यादा फॉरेन ट्रिप भी कवर है? एक से ज्यादा भी कवर है क्योंकि वर्ड लिखा है aggregate. So has incurred an expenditure of an amount और एग्रीगेट अमाउंट एक्सीडिंग 2 लाख, खुद के लिए या किसी और के लिए? ये किसी और के लिए has got very good meaning अगर आप लॉजिकली ब्रॉड एंड में देखें। जो बिग फोर्स के, uh, यू नो, uh, हेड्स होते हैं, जो बड़े कंपनी के डायरेक्टर्स होते हैं, they often frequently travel to foreign country जिनका एक्सपेंडिचर कंपनी बुक करती है। तो उस केस में company needs to file the return जो खर्चा कर रहा है। यस और नो? थर्ड पढ़िए, has incurred an expenditure of amount or aggregate amount exceeding 1 lakh rupees for consumption of electricity. For consumption of electricity. अगर आपका साल भर का इलेक्ट्रिसिटी का बिल जो आता है ये 1 लाख रुपए से ऊपर आता है, बराबर? एक प्रीमाइसिस का या सारे प्रीमाइसिस का मिला के? So suppose Vijay has 6 flat in Pune, assume, ठीक है, तो इन सब का इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट मिला करके अगर 1 लाख रुपए आ रहा होगा, do I need to file return? Law लिखा तो है पर इस लिखने में भी गड़बड़ है, समझ में आ रही है बात? उन्होंने एग्रीगेट वर्ड लिखा है, एग्रीगेट आप अमाउंट का लिख रहे हो, प्रॉपर्टीज का नहीं, क्योंकि आप साल भर का इलेक्ट्रिसिटी बिल एक साथ नहीं पे करते, आप महीने का पे करते हो तो वो एग्रीगेट बनता है। वेल, इसका आंसर है यस, सारे प्रॉपर्टी का मिला के 1 लाख रुपए से ऊपर जाना चाहिए असेसी को जो बिलोंग करती है उसका।
अगर शॉप हो और वहाँ
एग्रीगेट 1 लाख रुपए, क्योंकि दोनों का मीटर तो आपका एक ही होगा।
मीटर एक
मान लो मीटर भी अलग-अलग है, यस मीटर भी अलग-अलग है, तो भी दोनों का हम एक साथ ही पकड़ेंगे,
अलग है तो।
नाम अलग-अलग थोड़ी ना होगा मीटर पे। हाँ, एक हो सकता है घर का मम्मी का नाम का मीटर है, दुकान का पापा का नाम का मीटर है, तब तो ऑब्वियसली दो पर्सन ही अलग हो गए, तब तो हम दोनों को अलग-अलग ही मानेंगे। एक ही पर्सन के नाम पे अगर सारे इलेक्ट्रिक कनेक्शन है, उसका कंजम्पशन 1 लाख के ऊपर जा रहा है तो आपको रिटर्न भरना है। सर एक मिनट, इससे क्या प्रूव हुआ सरकार को? सरकार बोलती है बेटा 1 लाख के ऊपर की इलेक्ट्रिसिटी खा रहे हो and you don't have a income to file the tax, ऐसा कैसे होता? Next, and fulfil such other criteria as may be prescribe. ठीक है सर, एज मे बी प्रिस्क्राइब के और कुछ क्राइटेरिया है वो भी हम देख लेंगे। ओके, अब तक कौन कौन हो गया जिसको रिटर्न भरना है? पहला कंपनी और फर्म को रिटर्न भरना है, yes. Individual H U F, A O P, B O I, A J P, अगर उनकी income before deduction exemption exceed basic exemption limit, other than individual भी अगर इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है रिटर्न भरना है। नेक्स्ट पॉइंट, अगर आर ओ आर है हैविंग असेट और साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया। सिक्स्थ पॉइंट, अगर दो करोड़ रुपए, सॉरी एक करोड़ रुपए के ऊपर करंट अकाउंट में डिपॉजिट करता है, दो लाख के ऊपर का फॉरेन ट्रैवल पे एक्सपेंडिचर करता है, या फिर एक लाख से ज्यादा का इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन करता है, तो आपको रिटर्न भरना है। हम्म। फॉरेन ट्रैवल दिया है क्योंकि क्या हो रहा था, इस बात पे हंसे भी थे। Two thousand and, uh, you know, two thousand and seventeen budget, Arun Jaitley sir हंसे थे कि income tax में वृद्धि नहीं हो रही है, लोग ऐसा कह रहे हैं महंगाई है, income tax में वृद्धि नहीं हो रही है, पर मैं आपको बताना चाहूंगा लोगों का फॉरेन ट्रैवल जो है वो इस साल बढ़ा है। <coughs> और कहीं ना कहीं अगर आप देखें एक ट्रेंड भी बन चुका है, शादी हुई, शादी हुई, फॉरेन जाओ। <coughs> आप देखिए, एक तरफ तो आप बोले जा रहे हो इनकम नहीं है, दूसरी तरफ आप फॉरेन ट्रैवल भी कर रहे हो, तो अगर कर रहे हो तो बताओ सर ऐसा भी तो हो सकता है फॉरेन ट्रैवल हमें गिफ्ट मिले, तो जो गिफ्ट दे रहा है वो रिटर्न भरे, तो गिफ्ट दे रहा है वही रिटर्न भरे ना, या तो आप खुद पे कर रहे हो या किसी और पे कर रहे हो। <coughs> हम्म, वो छोड़ दो अभी, रुको इधर आओ, और किसको रिटर्न भरना है? <coughs> दो मिनट इस लिस्ट को पढ़ना। हम्म, पढ़ो भाई लिस्ट को।
हाँ <clears throat> एमबीए वाली ने याद किया क्या? चलो नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं मालिक। अ पर्सन कैरिंग ऑन बिजनेस, अगर कोई बिजनेस कर रहा है उसका सेल्स या टर्नओवर कितने से ऊपर जा रहा है मालिक? 60 lakh, need to file return. हो सकता है आपके बिजनेस में प्रॉफिट ना हो, दैट्स ओके, पर आपको रिटर्न भरने की जरूरत है। अगर पर्सन कैरिंग ऑन कर रहा है प्रोफेशन और ग्रॉस रिसीट कितने से ऊपर चल जा रही है, 10 लाख से ऊपर, आपको रिटर्न भरना है। प्रॉफिट कितना हो रहा हम उस की बात नहीं कर रहे। Person who is individual age 60 और अबाव, एग्रीगेट टीडीएस टीसीएस एक्सीड 50,000। अगर आप सीनियर सिटीजन हैं, आपका टीडीएस कटा है 50,000 से ऊपर, तो आपको क्या करना है, रिटर्न भरना है। याद रखें सीनियर सिटीजन की बात कर रहे हो। वाई 50,000? पूछो ना क्यों। सेक्शन 194 ए इंटरेस्ट पे टीडीएस, इंटरेस्ट के ऊपर टीडीएस तभी कटेगा in case of senior citizen when the interest exceed 50,000। Sir ऐसा भी कुछ प्रोविजन था? था, इसलिए 50,000 के ऊपर रखा गया है। और बाकी सब any other person, any other person मतलब नॉन सीनियर सिटीजन की बात हो रही है। अगर टीडीएस कितने से ऊपर कटता है, 25,000 के ऊपर अगर आपका टीडीएस कटा है आपको रिटर्न भरना है। यानी अब <clears throat> इन द रिसेंट टाइम्स उन्होंने टीडीएस के बेसिस पे भी रिटर्न के क्राइटेरिया ला लिया। यस, अगर आपके पास सेविंग बैंक अकाउंट है, डिपॉजिट करते हैं आप वन या मोर सेविंग अकाउंट में 50 लाख से ज्यादा, 50 लाख से ज्यादा अगर आप डिपॉजिट कर रहे हैं सेविंग बैंक अकाउंट में, <clears throat> आपको रिटर्न भरना है। डोंट गेट कंफ्यूज्ड। 1 करोड़ के लिए करंट अकाउंट है, सेविंग बैंक के लिए 50 लैक्स है, इनको भी रिटर्न भरना है।
फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर वो फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर अगर इंटरेस्ट है फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर, फिर टीडीएस में aggregate of TDS.
हम्म, Aggregate amount of TDS should exceed 50,000। या इंटरेस्ट 50,000 नहीं, amount of TDS TCS should exceed 50,000। Yes, <clears throat> चलो बहुत बढ़िया, यहां तक के पहले लिख लेते हैं, कुछ याद हो जाएगा। आओ, Section 139, mandatory ROI. Point number 1, company oblique firm oblique LLP. Second, ROR having assets और बोलो बेटा signing authority outside India either as a beneficiary or beneficial owner. Can you please tell me the difference between beneficiary or beneficial owner? Beneficiary is a person जिसके नाम पे ये assets है। Shares के केस में you are always beneficial owner, क्योंकि shares depository के नाम पे होते हैं। You are just beneficial owner. Yes. Third, individual HUF, AOP, BOI, AJP, if income before deduction under chapter 6A or exemption under section 10A, 54, 54B, 54D, 54EC, 54F, 54G, 54GA. Exceeds basic exemption limit. Fourth, hmm, बोलो। Person other than individual HUF, AOP, BOI, AJP, if income exceed basic exemption limit.
Any person other than company or firm if deposit in current account in aggregate exceeds, बोलो बेटा, 1 crore. Second, if deposit in saving account hmm, in aggregate exceed 50 lakhs. C, hmm, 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 hmm. If turnover from business exceed 60 lakh. D, if gross receipt from profession <clears throat> exceed 10 lakh. Next, if in case of senior citizen TDS TCS deducted exceed 50,000. In case of other resident individual, if TDS TCS deducted exceed 25,000. If aggregate electricity consumption exceed rupees 1 lakh. If expenses on foreign travel for himself and other person, hmm, exceeds rupees 2 lakh in aggregate, I एक और बाकी भाई साहब, फुलफिल एनी अदर कंडीशन। थोड़ा सा और दे देते हैं। मैं क्या कह रहा हूँ, लॉ मेकर को मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप इतना लिखने से अच्छा ये लिख दीजिए ना किसको रिटर्न नहीं भरना है। क्यों हमारे सिलेबस बढ़ा रहे हो? मैंने आपसे कहा ना, पहले 7-8 पॉइंट पढ़ोगे तभी आपको समझ में आ जाएगा कि ऐसा कोई बचा ही नहीं जिसको इनने ठगा नहीं। सब कवर लो, तुम ऐसा कर रहे हो तो भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं, अगली बार आए। If you are in affair file return, yes, if you are not in affair must file return, yes. क्या मतलब यार, कोई सेंस है इस बात का? A B C D E F G H कहाँ तक चल रहा है एच, और इतने में खत्म नहीं हो रहे। ये तो फिफ्थ पॉइंट के पॉइंट्स है। हम्म, आओ कुछ और बताएँ तुम्हें। हम्म, नेक्स्ट सेक्शन आता है, नेक्स्ट सेक्शन आता है 139(4A। We have already discuss charitable trust. जितने भी चैरिटेबल ट्रस्ट होते हैं रजिस्टर्ड, पहले इसका प्रोविजन समझ लो तो तुमको लॉ एक मिनट में समझ में आएगा। जितने भी चैरिटेबल ट्रस्ट होते हैं, रिलीजियस ट्रस्ट होते हैं या एजुकेशनल ट्रस्ट होते हैं, इनकी जो इनकम होती है ये एग्जम्प्ट होती है अंडर सेक्शन 1023C और सेक्शन 11 और सेक्शन 12 ऑफ income tax. तो लॉ लिखा है, if income before the respective exemption exceed basic exemption limit, तो आपको रिटर्न भरना है। तो ट्रस्ट के केस में बड़ा सिंपल है, एग्जम्पशन क्लेम करने से पहले के अगर इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है आपको रिटर्न भरना है ट्रस्ट को, जो बाय डिफॉल्ट में होती होती है, जो बाय डिफॉल्ट में होती होती है। So person in receipt of income derive from property held under trust charitable और religious is required to submit the return if the total income without giving exemption under section 11 and 12 exceed basic exemption limit. Yes. दूसरा है 139 4B, याद रखने का तरीका, पॉलिटिकल पार्टी, भाजपा और पॉलिटिकल पार्टी। 139 4B is a clause जहां पे पॉलिटिकल पार्टी को रिक्वायरमेंट दी गई है कि उनको अपने रिटर्न भरना है। अब सुनिए, जो आपकी पॉलिटिकल पार्टी होती है इसकी इनकम एग्जम्प्ट होती है सेक्शन 13 ए के अंदर में। आगे चल के आपको एक चैप्टर है, chapter taxation of political party. Yes, इनकी इनकम एग्जम्प्ट की जाती है, पॉलिटिकल पार्टी की जो इनकम है ये एग्जम्प्ट की जाती है अंडर सेक्शन 13 ए। एग्जम्पशन क्लेम करने से पहले अगर इनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, रिटर्न भरना है। <coughs> They are public representative, political party, they are public representative. इनको tax कर देंगे तो फिर कौन बचेगा? <coughs> Next, 139 4C, a long held list, many institutions covered under section 10. Yes, many institutions covered under section 10, right, need to file return if their income before claiming exemption under 10 exceed basic exemption limit. सीधे शब्दों में 4A, 4B, 4C return तब भरना है जब इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर हो। तो charitable trust, <coughs> political party and institution exempt under section 10 needs to file return if income before exemption exceed basic exemption limit. Where game over. Done. Next point. Then आता है 139 4D. All those university, college, other institution referred under section 35. आपको याद होगा तो जब आप PGBP करते थे तो आप साइंटिफिक रिसर्च देते थे, साइंटिफिक रिसर्च का डोनेशन देते थे किसी कॉलेज, इंस्टीट्यूशन या अप्रूव्ड एसोसिएशन को। ऐसे एसोसिएशंस को अगर आपने डोनेशन दिया है which are covered under section 35, they need to file return whether there is income और वेदर देयर इज लॉस। तो ऑल दोज इंस्टीट्यूशन, कॉलेज और एसोसिएशन जो थ-, सेक्शन 35 के अंदर में कवर है, they need to file the return whether you have any income और लॉस। 139 4E and F, business trust and investment fund. There are entity called as business trust and investment fund needs to file return whether there is a profit, there is a loss. Yes, there is a profit, there is a loss. Now don't worry if you don't understand business trust and provident fund, ये investment fund, देखिए आपको पूरा सेपरेट चैप्टर है business trust and investment fund. तो आपको अगर नहीं भी समझता है क्या होता है, डोंट वरी, ये पूरा चैप्टर है आपको। सो मुझे एक बात बताओ, मुझे ऐसा क्यों फील आ रहा है बहुत जल्द कि मैं जितने शब्द पढ़ रहा हूँ उस पर एक एक चैप्टर बनते जा रहा है। मैंने आपसे पहले ही कहा था 48 चैप्टर्स है। आपने जितने पर्सन की डेफिनेशन पढ़ी है वो सबका एक एक पार्ट खुलेगा taxation का। सर तो फिर इतना सब याद कैसे रहेगा? वाह, यही तो टास्क है, बाकी सब तो इजी है।
यही तो टास्क है। और मैंने आपसे क्या कहा, हम इसका ऑडियो रिवीजन करेंगे ताकि ऑडियो रिवीजन भी आपके पास में रहे। चलो आ जाओ वापस से sixth point, point number 6, other person. यहां पे लिखेंगे section 139 4A, filing of ROI if income before exemption under section 11 and 12 exceed basic exemption limit. 139 4B, in case of charitable trust. If income of political party exceeds basic exemption limit before exemption under section 13A. Third, 139 4C, if income of various institutions fund covered under section 10 exceeds basic exemption limit before exemption under section 10. Fourth, 139 4D, college or institution covered under section 35, college or institution covered under section 35 must file ROI. Fifth, 139 4E 4F, if in case of business trust oblique investment fund Must file ROI. Done है जी, बहुत बढ़िया। हम्म, चैलेंज क्या है इस पूरी लिस्ट को याद रखना। तो अब अब देखो, हमने सुबेरे से, मतलब जब से हम पढ़ रहे <laughs> 139 ए, 139 डबल ए पढ़ा, बराबर है। घर पे जाना, पैन वाला प्रोविजन रिकॉल करना, आधार का तो खैर जरूरत नहीं है। ये 139 बी बिल्कुल मत करना, यस, ये पूरे 1 2 3 मत करना। आज जो घर पे आपको रिवीजन करना है वो है सीधा सीधा पैन और सीधा सीधा रिटर्न। इसको आपको आज ही रिवाइज करना चाहिए कि भैया किन किन को क्या करना है, रिटर्न भरने की जरूरत है तुरंत। चलिए क्वेश्चंस पे आइए तुरंत। एक क्वेश्चन आपको होमवर्क जिसको आपको लिख के लाना है, मैंडेटरी। जितने फेस टू फेस, अब आप ऑनलाइन वालों को तो ऑब्वियसली कंट्रोल नहीं है, पर जितने फेस टू फेस वाले हैं, कल लेक्चर में तुम तभी दिखोगे जब मेरे को तुम्हारे बुक में आंसर दिखेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1, ये तुम्हारे लिए होमवर्क है, एकदम इज्जत से ईमानदारी से होमवर्क करके आने का। Solve question number 4, May 2013 question, based on a foreign assets, based on foreign assets. चलो करो ट्राई, चलो करो try. This is also an RTP question.
बताइए क्या लगता है? आंसर आपको एक मिनट में आ जाएगा, तकलीफ ही लिखने की है, क्योंकि अपन ने उतनी मेहनत करी कॉन्सेप्ट पे। आंसर एक मिनट में आ जाएगा, तकलीफ ही लिखने की है। और इसलिए मैंने तुमको बोला ऊपर जाना, रफ में लिख के आना, रफ पेज लेना, वही कहाँ से प्रिंटर वाले वो प्लेन पेजेस वो लेना, उस पर लिख लेना। तुमने सिर्फ ट्राई करना है। मेरा ऑब्जेक्टिव तुमसे फेयर आंसर लिखवाना नहीं, मेरा ऑब्जेक्टिव तुमसे तुम्हारा अंडरस्टैंडिंग लिखवाना है। समझ में आ रही बात? इसलिए रफ करो, यहाँ आके मैं ही दोबारा वापस लिखवाऊंगा। सुनो, discuss with reasons whether the following statement are correct और इनकरेक्ट। आई गेस आपका आंसर आ चुका होगा इनकरेक्ट, और फिर आप प्रोविजन लिखोगे। लिखोगे क्या ये बताओ। Pranav, ROR in India having a house property and a bank account outside India is not required to file return. Answer कहां से शुरुआत करोगे? एज पर सेक्शन 139। यही तुम्हारे मार्क्स कटते हैं, है ना? पूछो क्यों, पूछो ना क्यों। क्वेश्चन पूछा है करेक्ट और इनकरेक्ट, तुम्हारा जवाब यहां से चालू होना चाहिए, दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट और दिस स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट। तुम में और रैंकर में यही फर्क आता है। आंसर वही लिखते हैं, पर वो जो सवाल पूछा है वो लिखता है, और तुमको जो जवाब आते हो तुम वो लिखते हो। तुम ना जवाब लिखना बंद करो और सवाल देखना चालू करो, तो तुम्हारा आंसर कभी गलत नहीं होने वाला और अटेम्प्ट तो कंफर्म नहीं लगने वाला। एग्जामिनर तुमसे पूछ रहा है करेक्ट या इनकरेक्ट, तुम उसको क्या बता रहे हो? देख भाई, ठीक है, राम सीता की वाइफ थी क्या, बराबर है। तो एक दिन एक रामायण थी, उसके अंदर में एक हनुमान जी थे, फिर क्या हुआ, राम जी इसके बेटे थे। तुम क्या करते आते, तुम्हारे को लगता तुम क्या बीकॉम का Exam दे रहे हो कि तुम क-, कौन सा Exam दे रहे हो कि उसको पूरी रामायण बता रहे हो। सवाल क्या है, ये कौन थे, तुम क्या जवाब दे के आ रहे, पूरी हिस्ट्री लिख के आ रहे। क्वेश्चन इज वेरी सिंपल। और ये आपको पता है क्यों मार्क्स नहीं देते? As a professional, if client have asked you X and you are getting a fees for X, don't give him Y. तुमको X का फीस मिल रहा, होशियारी नहीं मारने की, Y सेपरेटली नहीं बताने का, Y बताने का है तो सेपरेट फीस लेने की। समझ में आ रही बात? जितना पूछा उतना काम करने का, फालतू की होशियारी नहीं मारने की। चलो आओ, आंसर कहां से चालू होगा अब बताओ। दिस स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट। अब बोलो एज पर सेक्शन 139। <laughs> चलो लिखो क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4, <coughs> पेज नंबर 3.9।
This statement is incorrect. हाँ बोलो अब मेरे साथ। As per section 139, if assessee is ROR bracket में resident and ordinarily resident having assets bracket में including बोलो बेटा financial assets bracket close और signing authority outside India, he needs to file बोलो return in India. Irrespective of the fact that fact that his income is liable to tax or not in India. Irrespective of the fact that his income is liable to tax or not in India. Done? समझ में आया? अब इसी तरीके से तुम्हें चार क्वेश्चन के जवाब देने हैं, बराबर? घर पे आज इसको करके आना। आ जाओ। Question number 2, fantastic piece of question. सुनो, इस चैप्टर में तुमको कुछ क्वेश्चन करके जाने हैं ना Exam पॉइंट ऑफ व्यू से। ये एक को आप इंपॉर्टेंट मार्क करो, ये दो को आप इंपॉर्टेंट मार्क करो। जब आप सेल्फ स्टडी करते रहोगे, चार में से सिर्फ ये दो क्वेश्चन पढ़ के जाना, आपका काम हो जाएगा, बराबर? चलो क्वेश्चन नंबर 2, इसमें हमने एग्रीकल्चर इनकम एंड आरओआई का कॉन्सेप्ट मिक्स किया है। ये क्वेश्चन दो बार Exam में आ चुका है, एक बार आरटीपी में है, मॉड्यूल में भी अवेलेबल है, इंटर वाले tax के मॉड्यूल में भी अवेलेबल है। <coughs> बोलो साहब, what is your answer? Do they need to file return? Yes, no? Online वालों जल्दी से बताओ तुम्हारा क्या कहना है। Yes no? Yes और नो? मस्त क्वेश्चन है ना। आपको इसके लिए आपका इंटर का एग्रीकल्चर चैप्टर याद होना चाहिए और आपको सेग्रीगेशन पता होना चाहिए। चलिए आइए, Kanti engaged in the business of growing, cutting, roasting, roasting and grinding coffee. याद कराता हूं थोड़ा सा। अगर आप सिर्फ ग्रोइंग एंड मैन्युफैक्चरिंग कॉफी में होते तो 75-25 होता, और अगर आप रोस्टिंग भी है तो the criteria is 60 is to 40, wherein 60 will be considered as agriculture income and 40 will be considered as non-agricultural income. So now आपने जनरेट किया 6 लाख, तो that 6 lakh has to be apportioned between 60 and 40. Yes, 40 will be taxable income which comes to 2.4 lakh. Since the amount is less than basic exemption limit, no return needs to be filed. हाँ, ऑब्वियसली उनका भी आंसर करेक्ट था। समझ में आ रही बात? तो ये इस तरह से घुमा के लाया हुआ क्वेश्चन है। Please write down question number 2, 3.9। In case of assessee is engaged in growing, manufacturing and roasting coffee, then income will needs to be bifurcated in 60-40 ratio wherein 60% will be treated as agricultural income is equal to three lakh sixty thousand, 40% will be treated as business income is equal to two lakh forty thousand. Total 6 lakh. Since taxable income do not exceed 2.40 lakhs, sorry, do not exceed basic exemption limit, return is not required to be, बोलो बेटा, filed. <coughs> डन है जी। चलो आ जाओ, ये क्लैरिफाई हो गया कौन रिटर्न भरेगा कौन रिटर्न नहीं भरेगा। Next point, due date of filing return, section 139(1। Return तो हमें भरना है, the return must be filed in the prescribe form and within prescribe time. ये एक सेक्शन ऐसा है जो इंपॉर्टेंट है, ये एक सेक्शन ऐसा है जो इंपॉर्टेंट है, 139 ऐसा है जो इंपॉर्टेंट है, राइट। रिटर्न कब तक के फाइल करना चाहिए, रिटर्न कब तक के फाइल करना चाहिए, डिपेंड करता है असेसी कौन है, इज इट अ कंपनी और अदर देन कंपनी, इज इट अ कंपनी और अदर देन कंपनी। यस, अगर ये कंपनी है डिपेंड करता है is it liable to TP report और not liable to TP report. TP report मतलब transfer pricing report which is covered under section 92E, which is covered under section 92E। But आप सेक्शन मत याद रखिए। यस, दो बातें और बता दूं, केस लॉ और सेक्शन नंबर बिल्कुल याद मत रखना, टोटल फुटाइल एक्टिविटी है। यस, सो यू कुछ मिथ्स मैं आज ही बस्ट कर दूं। पहला, आपको रिटर्न मेंशन करने की जरूरत नहीं है, याद रहता है बहुत अच्छी बात है, पर रिटर्न मतलब यू नो सेक्शन को लर्न करते मत बैठना, बहुत फुटाइल एक्टिविटी है, बराबर है। तो आपको अगर ऐसा मिथ होगा कि सेक्शन नंबर नहीं लिखे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, ये कंप्लीटली रॉन्ग है, ये कंप्लीटली रॉन्ग है। समझ में आ रही बात? दूसरी बात मैं आपको बता दूं, income tax में 758 सेक्शन है, कहने को टू टू नाइनटी एट है पर 758 सेक्शन है। तुम याद करने की कोशिश कर भी लोगे तो तुमसे होने नहीं वाला। तीसरा है केस लॉ। केस लॉ का भी नाम मेरे को याद रखना पड़ेगा, गलत। आपको केस लॉ का जिस्ट याद रखने की जरूरत है। एग्जामिनर आपको केस लॉ के नाम के बेसिस पे नहीं, केस लॉ में क्या इंटरप्रिटेशन था उसके बेसिस पे आपको मार्क्स देने वाला है। तो ना सेक्शन नंबर याद रखना ना केस लॉ याद रखना। चलो कम ऑन, अगर कंपनी है, ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्ट है, आपको thirty November of the assessment year तक के रिटर्न भरना है। अगर नहीं तो कंपनी को रिटर्न भरना है by thirty first October of the assessment year. अगर आप अदर देन कंपनी है, दो बातें हैं, are you liable to tax audit और you are not liable to tax audit. If you are liable to tax audit, return filing date is thirty first October. If you are liable to tax, if you are not liable to tax audit, <clears throat> return filing date is 31st July. If you are liable to tax audit, return filing date is 31st October. Practically there are only three dates, July, October and November. Kindly note, all these dates are just written in sections. Every year on the last date you get a notification that this date has been extended. पक्की बात? तो ये है याद रखने का। क्वेश्चन भी जो आएंगे वो इसी पे आएंगे, रियलिटी ऑफ लाइफ अलग है, ये आप याद रखिएगा। यस, अच्छा जी, कुछ प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स यहीं लिखे हुए हैं। If firm is liable to TP report, the partner will still required to file the return on thirty first October. Yes, partner के लिए ड्यू डेट बड़ी फिक्स कर दी गई है thirty first October. If firm is liable to TP audit, TP audit, transfer pricing audit, partner will still be required to file return on 31st October. However, total income of partner can only be determined after the firm's income. Hence, the due date of partner to file return also get extended to 30th November. क्या कहना चाहते हैं वो? वही जो हम डिस्कस कर रहे थे, जब तक पार्टनर का प्रॉफिट नहीं बन सकता तब तक के, सॉरी, जब तक फर्म का प्रॉफिट नहीं बनता तब तक के पार्टनर का बन ही नहीं सकता। अब लॉ में तो क्लियर लिखा है, if you are a partner आप tax ऑडिट के लिए कवर्ड है, आप थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को रिटर्न भरोगे। पर अगर फर्म को टीपी ऑडिट मैंडेटरी हुआ, मतलब रिटर्न फाइलिंग का डेट नवंबर पहुंचा, यस और नो? रिटर्न फाइलिंग का डेट कहाँ पहुंचा? नवंबर पहुंचा। अब नवंबर अगर पहुंच गया तो पार्टनर का रिटर्न आप थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को कैसे भर सकते हो जब कब फर्म ही नहीं हुआ? तो फिर उन्होंने ये क्लैरिफाई किया, सीबीडीटी के थ्रू इन्होंने ये क्लैरिफाई किया कि भैया फर्म के रिटर्न के बाद ही हम क्या करेंगे, पार्टनर का रिटर्न भरेंगे। फर्म के रिटर्न के बाद ही हम क्या करेंगे, पार्टनर का रिटर्न भरेंगे। Are you getting the point? Yes. चलिए रजिस्टर में जाइए, लास्ट पॉइंट लिख दीजिए, section 139(1 due date, company others, company liable to TP report other, 30th November of the assessment year, other बोलो बेटा 31st October of the assessment year, <clears throat> others hmm, <coughs> liable to tax audit 31st October, others 31st July of assessment year. मैं आपको क्लियर बोलता हूं कि सेक्शन नंबर याद नहीं रखना, पर ड्यू डेट वाला एक याद रखिएगा क्योंकि 10 बार रेफरेंस में आएगा, याद तुमसे हो जाएगा पर ये रेफरेंस में आएगा बार बार लगातार। चलो अब एक और पॉइंट है जो इंटर में नहीं था पर बाद में तुम्हारे लिए ऐड किया गया है। Have you at any time heard about section 5A of income tax? Most probably no. Uh, have you ever heard of Portuguese civil law? Portuguese civil law. अच्छा, तीसरी चीज, क्या आप जानते हैं भारत में पोर्टुगीज रहते हैं या नहीं रहते हैं? और रहते हैं तो कहाँ रहते हैं? गोवा, दादरा नगर हवेली, दमन दीव। ये तीन जगह ऐसी है जहां पे फॉरेन इन्वेजन्स पे पोर्टुगीज इंडिया में आकर के बस गए थे। अगर आप गोवा जाएंगे, गोवा में पंजिम में जाएंगे, पंजिम में जहां, जहां से, अ, यू नो कसिनो के लिए जाते हैं ना, ऑफशोर कसिनो के लिए, उसके लेफ्ट साइड में पूरा लेन पोर्टुगीज लेन है। मतलब गोवा में जो अलग-अलग कलर के घर दिखाए जाते हैं ना, ब्लू, येलो, ऑरेंज, ऐसे घर अगर आपको देखने हैं तो पंजिम में जाइए। पंजिम में जहां से आप यू नो कसिनो के लिए फेरी में जाते हो ना, बिल्कुल उसके अपोजिट वाला जो एरिया है वो पोर्टुगीज एरिया है। सो पोर्टुगीज सिविल लॉ, अब Portuguese civil law section 5A cover करता है, ध्यान से सुनिएगा।
पोर्टुगीज सिविल लॉ हमारे नॉर्मल लॉज से थोड़ा सा अलग है, क्योंकि ये आकर के इंडिया में बस गए तो और इंडिया में इनने बहुत कंट्रीब्यूट किया, तो इंडिया इनको रिस्पेक्ट करता है और पूरा एक सेक्शन डेडिकेट करता है। अब पोर्टुगीज सिविल लॉ के हिसाब से कानून है। कानून क्या है जरा समझिए। कानून ये है कि other than salary, other than salary, other than salary, other than salary जो भी इनकम है वो हस्बैंड एंड वाइफ में इक्वली डिवाइड होती है कंप्यूटेशन ऑफ इनकम के वक्त, section 5A of income tax. So as per Portuguese civil law, income other than income of salary, yes, will be divided amongst husband and wife equally except in case of salary income. जो भी इनकम है वो हस्बैंड और वाइफ में इक्वली डिवाइड होती है। अब एक इशू था, इशू क्या था जरा समझिएगा। इशू ये था कि सपोज हस्बैंड का ऑर्गेनाइजेशन जो है ये tax ऑडिट में कवर्ड है, मतलब ड्यू डेट बन गई रिटर्न फाइलिंग की 31 अक्टूबर, पर वाइफ की ड्यू डेट क्या बन गई 31 जुलाई। अब पोर्टुगीज सिविल लॉ को बीच में मिक्स करो। अब पोर्टुगीज सिविल लॉ के हिसाब से समझो, husband is covered in tax audit 31 October, wife is not covered in tax audit 31 July. पर पोर्टुगीज सिविल लॉ के हिसाब से जब तक हस्बैंड का इनकम ऑफ डिटरमाइन नहीं होता, क्या वाइफ का रिटर्न भरा जा सकता है क्या? तो वाइफ का ड्यू डेट भी क्या बन गया? तो ये जो लॉ हम फर्म के लिए पढ़ रहे हैं, सेम ऐसा ही लॉ किसके लिए एप्लीकेबल है? पोर्टुग, all those person who are covered in Portuguese civil law. समझ में आ रही है बात? प्लीज नीचे लिखिए, रजिस्टर में लिखिए यहां पे, if a person is covered in section 5A of income tax, if a person <coughs> is covered in section 5A of income tax, bracket में Portuguese civil law, Portuguese civil law, the income of husband and wife are divided equally. The income of husband and wife are divided equally except in case of salary. Except in case of salary.
Hence the due date of filing the return of spouse also, the due date of filing the return of spouse also will be the same, also will be the same. Yes, will be the same. अब इसका जो भी डेट होगा बाय डिफॉल्ट में उसका भी डेट बन जाएगा, like partnership firm and partner. समझ में आई बात? क्योंकि पोर्टुगीज सिविल लॉ बोलता ही यही है कि हस्बैंड एंड वाइफ की जो इनकम है वो डिवाइड होगी except the income of salary. तो अब जब तक का एक का डिवाइड नहीं होता दूसरे का रिटर्न निकल नहीं सकता। तो लॉ ने ये क्लैरिफाई किया कि भैया दोनों की ड्यू डेट क्या बन जाएगी, सेम बन जाएगी। तो अगर हस्बैंड tax ऑडिट में कवर होगा, वाइफ की भी रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट क्या मानी जाएगी, अक्टूबर ही मानी जाएगी, और इसके लिए उसको कोई पेनल्टी या इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है। Is that done? Yes sir, thank you so much for the day. हम लोगों ने आज भी ऑडियो रिवीजन पेंडिंग रख दिया और वो सॉल्ट चैप्टर नंबर 1 के क्वेश्चन पेंडिंग रख दिए। डोंट वरी, कल आते ही सबसे पहले होमवर्क्स कंप्लीट कर लेंगे, फिर इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे और एंड में ऑडियो रिकॉर्डिंग कर लेंगे। ठीक है, बाय बोलो, बाय।